नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। यदि study for civil services के छात्र हैं तो ये वाला telegram जरूर ज्वाइन करके रखिए। यूट्यूब चैनल में हमारे साथ है तो भी ये वाला telegram ज्वाइन करना बहुत ज्यादा जरूरी है। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट, सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट pics, सारा रिवीजन सब कुछ यहाँ पे बताया जाता है। टेस्ट को ध्यान से अटेम्प्ट करिए और बताइए कितना स्कोर आपने किया है, कितने सही किए हैं टोटल क्वेश्चन में से। सभी लोग अपना अपना स्कोर जरूर कमेंट करिए। देखिए ये हमारा SCS daily quiz channel है, इसमें डेली क्विज होती है बिल्कुल फ्री में, इसको जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। ये हमारा इंस्टाग्राम का पेज है, इसको जरूर follo कर लीजिएगा। Study for civil dot services करके अगर आप इंस्टाग्राम में सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक दी हुई। इसमें आप स्टोरी सेक्शन जरूर देखते रहा करिए, प्लस इसमें हाईलाइट्स आते रहते हैं और प्लस पोस्ट आती रहती है, इनको जरूर follo करते रहिए।
दोस्तों, Allahabad High Court के समीक्षा अधिकारी वाले एग्जाम के लिए ये full length mock test paper number ten है और इस mock test series का ये अंतिम वीडियो है जिसे कि आप यहाँ देख रहे हैं। अब इसमें प्रश्नों की शुरुआत करते हैं जीएस वाले सेगमेंट से। देखिए, पूछा गया है कि गलत विकल्प का चयन कीजिए, ठीक है। तो गलत विकल्प का चयन आप कैसे करेंगे, पढ़िए पहले से। त्रिमूर्ति का सिद्धांत जो है ये मैत्रेयनी उपनिषद से लिया गया है, ठीक है। भीषण बाढ़ का उल्लेख हमें शतपथ ब्राह्मण में प्राप्त होता है। क्षत्रिय और ब्राह्मणों का यहाँ जो आपस में टकराव था, मतलब क्षत्रियों का ब्राह्मणों पर प्रभुत्व, इसका जो जिक्र है वो हम ऐतरेय ब्राह्मण में देखते हैं। और साथ में पूर्वी और पश्चिमी समुद्रों का उल्लेख प्राप्त होता है जाबालोपनिषद में। अब इसमें आप देखकर बताएँ गलत कौन सा है, तो गलत इसका डी वाला है। पूर्वी और पश्चिमी समुद्र यानी पूरा ओवरऑल हिंद महासागर, इसका उल्लेख हमें शतपथ ब्राह्मण से प्राप्त होता है, न कि उपनिषदों से। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सेकंड को देखते हैं। करेक्ट ऑप्शन आपको बाहर करना है। तो कुरु महाजनपद की राजधानी वैशाली, कंबोज की पुंछ, वत्स की इंद्रप्रस्थ और वज्ज की कौशाम्बी। बताइए सही क्या है? तो सही इसका केवल बी वाला है, कंबोज की पुंछ या राजापुर हाटक जिसे आप सुनते हैं, बाकी सब गलत है इसमें, ठीक है। कुरु महाजनपद की क्या, इंद्रप्रस्थ और हस्तिनापुर, इसके अलावा वत्स महाजनपद की कौशाम्बी, वज्जी की वैशाली। इसके बाद थर्ड वाले को देखते हैं, करेक्ट ऑप्शन आपको सिलेक्ट करना है। तो पहली बुद्धिस्ट काउंसिल कनिष्क के समय में हुई थी, सेकंड वाली जो है वो अजात शत्रु के समय में हुई थी, तीसरी वाली जो है वो अशोक के समय में हुई थी और चौथी वाली कालाशोक के समय में हुई थी, ऐसा दिया हुआ है। सही क्या है? तो सही इसका एकमात्र तीसरे प्रश्न को अच्छे से देखिएगा, सी वाला है, ठीक है। थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल जो है वो अशोक के समय में होती है। पहली वाली बौद्ध संगीति अजात शत्रु के समय में होती है, दूसरी वाली कालाशोक के समय में होती है और तीसरी वाली आपने देखा ही, चौथी वाली कनिष्क के समय में होती है कश्मीर में। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर को देखते हैं। Which of the following metal was imported from both Afghanistan and Iran in the Harappan civilization. अब इसमें आप देखें तो इसमें से ए वाला ही सही होगा, टिन, ठीक है। टिन जो है ये दोनों जगह से आता था, मतलब लैपीज लाजुली अफगानिस्तान, लेड जो है वो दक्षिण भारत से, फिरोजा जो है वो खुरासान से और टिन जो है ये अफगानिस्तान ईरान दोनों से। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फिफ्थ को देखते हैं। यहाँ पर आपको जो सल्तनत पीरियड है उससे रिलेटेड कुछ शब्द दिए हुए हैं, ठीक है, मतलब कुछ ये प्रशासनिक शब्दावली है, इसका अर्थ आपको देखना है सही कौन सा है। तो मामलूक जो था ये समारोहों का संचालक होता था, मतलब मास्टर ऑफ सेरेमनीज, और जवाबियत जो होता था ये स्लेव ऑफिसर होता था। आमिर या अमीर हकीब जो होता था, यहाँ आप देखें अमीर हकीब, ये क्या था? स्टेट लॉज, मतलब राजकीय कानून को कहा जाता था। जबकि अमीर बहर जो था ये नावों का नियंत्रक होता था। अब इसमें आप बताएँ सही क्या है? तो फिफ्थ वाला जो आप देख रहे हैं इसका करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। अमीर बहर जो लिखा हुआ है ये कंट्रोलर ऑफ बोट्स होता था, सही दिया है। मामलूक जो होता था ये दासों का अधिकारी होता था। जवाबियत जो था ये असल में राज्य कानून होता था। और अमीर हकीब जो था ये समारोहों का संचालक था। तो इस प्रकार से है। इसके बाद छठवें नंबर के क्वेश्चन को देखते हैं। Select the correct option among the following related to Mughal administration. तो मीर ए माल जो होता था ये असल में याचिकाओं का प्रभार संभालता था। इसके अलावा मुस्तौफी का काम क्या था? ये महालेखा परीक्षक होता था। मुशरिफ जो होता था ये मुशरिफ असल में एक चीज़ थी, मतलब ये राज्य की शासक की गुप्त मुहर हुआ करती थी, ऐसा दिया हुआ है। और साथ में मीर अर्ज जो था ये राजस्व सचिव होता था। तो इसमें से आप बताएँ कि सही कौन सा है। छठवां आप देख रहे हैं और क्वेश्चन नंबर सिक्स का जो करेक्ट आंसर है वो बी हो जाएगा, मुस्तौफी ऑडिटर जनरल, यही वाला एकमात्र इसमें सही है। बाकी जितने हैं उन सब में समस्या है। जैसे मीर माल जो था ये गुप्त मुहर के तौर पे देखा जाता था और मीर अर्ज जो था ये याचिकाओं का प्रभार संभालता था, जबकि मुशरिफ जो होता था ये राजस्व सचिव होता था। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं। सेवेंथ नंबर के क्वेश्चन में टाउन दिया है, फाउंडर दिए हुए हैं। तो राजगृह या राजगीर के संस्थापक पुलकेशिन प्रथम थे। पाटलिपुत्र की स्थापना बिंबिसार ने की थी। प्राचीन नगर की स्थापना खारवेल ने की थी और वातापी का संस्थापक उदयन था। सही क्या है इसमें से? तो बाकी सब गलत है वो देखकर लग रहा है इसमें से सी वाला एकमात्र जो प्राचीन नगर और खारवेल है वही सही है। ठीक है, खारवेल का हाथी गुम्फा अभिलेख आपने सुना होगा। बाकी सब गलत है। जैसे राजगीर का संस्थापक कौन था? बिंबिसार, हर्यक डायनेस्टी का पहला रूलर। और वातापी का अगर आप देखें तो वहाँ का पुलकेशिन प्रथम था, जबकि उदयन ने पाटलिपुत्र नगर को बसाया था। मतलब पहले सैनिक छावनी के तौर पे अजात शत्रु के समय में था, बाद में इसके समय में राजधानी बन जाता है। यहाँ सेंटर दिया हुआ है और साथ में लीडर ऑफ 1857 के रिवॉल्ट वाले जो हैं उनके नाम दे रखे हैं। तो यहाँ देखिए फर्रुखाबाद से खान बहादुर ने नेतृत्व किया था, प्रयागराज से लियाकत अली ने किया था, ग्वालियर से तात्या टोपे ने किया था और हरियाणा से राव तुलाराम ने किया था। इनकरेक्ट ऑप्शन कौन सा है? और ये जो एट्थ क्वेश्चन आप देख रहे हैं इसका करेक्ट आंसर ए हो जाएगा, फर्रुखाबाद। ठीक है, ये फर्रुखाबाद और खान बहादुर, बरेली से खान बहादुर ने किया था और फर्रुखाबाद से किसने किया था बताइए। यहाँ अगर आप देखें तो फर्रुखाबाद वाला जो क्षेत्र था वहां से कौन लीड कर रहा था? खान बहादुर का संबंध तो बरेली से हो गया। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, question number nine. Which of the following state had been annexed under the subsidiary alliance of Lord Wellesley on October 1799? मतलब किसका एनेक्सेशन जो है वो अक्टूबर 1799 में सब्सिडरी अलायंस जो वेलेजली की थी उसके द्वारा होता है। तो अब इसमें हैदराबाद, मैसूर राज्य, अवध, तंजौर ऐसे दिया हुआ है। मैसूर राज्य होगा कि तंजौर होगा? इसमें से आप देखिए तंजौर होगा। यहाँ अक्टूबर 1799 की तारीख है, ध्यान दीजिएगा। तो तंजौर का अधिग्रहण होता है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर टेन को देखते हैं। Which of the following two states had been annexed in same year under the doctrine of lapse of Lord Lord Dalhousie?
यहाँ देखिए लॉर्ड डलहौजी की जो डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स की पॉलिसी थी उसके अंतर्गत कौन से दो राज्यों को एक ही समान वर्षों में विलय किया जाता है? तो बहुत तेजी से ये विलय करता ही है, जैसे ही आता है वैसे ही काम शुरू कर देता है और जब जाता है तब तक अपना काम करता है। तो क्वेश्चन नंबर टेन का जो राइट आंसर है वो इसमें से क्या होगा? जैतपुर और संबलपुर अठारह सौ उनचास, सबसे पहले सतारा को शिकार बनाता है और उसके बाद जैतपुर संबलपुर को एक ही साथ अठारह सौ उनचास में विलय कर लेता है। क्वेश्चन नंबर इलेवन को देखते हैं, which of the following treaty had been sign during the third Anglo Mysore war. अब इसमें कौन सी ट्रीटी है आप बताइए। तो देखिए इलेवेंथ वाला जो है इसका बी हो जाएगा, श्रीरंगपट्टनम की संधि थी, ये तीसरे आंग्ल मैसूर युद्ध का परिणाम होती है। इसके बाद ट्वेल्थ नंबर के क्वेश्चन को देखते हैं, treaty of Bassein had been signed during which of the following war. कौन से युद्ध के बाद बसीन की संधि पर हस्ताक्षर होते हैं? तो ये सेकंड एंग्लो मराठा वार था, इसे याद रखिएगा। इसके बाद थर्ड वाले क्वेश्चन में गंडमक की संधि और लासा की संधि पर कब कब हस्ताक्षर किए गए थे, ये दो चीजें आपको बतानी है। तो देखिए ट्रीटी ऑफ गंडमक पर साइन किया गया था मई अठारह सौ उन्यासी में, यानी 1879 में, और लासा की संधि जो थी इसमें करजन के जमाने में 1904 में साइन होता है। तो ये वाला इसका जो आंसर है डी वाला परफेक्ट होगा, जिसमें 1879 और 1904 दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर 14 को देखते हैं, during the reign of which of the following governor general और viceroy the Burma had been completed annexed. ये कौन सा वायसराय था जिसके समय बर्मा को पूरी तरह से कब्जे में ले लिया जाता है? तो क्वेश्चन नंबर 14 और इसका जो करेक्ट आंसर है वो सी हो जाएगा, मतलब डफरिन के समय में ऐसा होता है, ठीक है, डफरिन के समय में पूर्ण अधिग्रहण हो जाता है। इसके बाद चलते हैं अगले वाले की ओर, यानी अठारह सौ पचासी की बात है ये। Question number 15, when was the Young Husband delegation form, the who among the following was related to this delegation. मतलब यंग हस्बैंड मिशन और लासा की संधि आपस में कनेक्टेड हैं, इसके बारे में पूरी डिटेल इन्फॉर्मेशन आप पढ़िएगा। अब इसमें आप देखकर बताइए कि इसकी स्थापना कब की गई थी, मतलब ये मिशन जो था इसको एक खास उद्देश्य से बनाया गया था, तो कब इस्टेब्लिश किया गया था, कौन उस समय था, ये सब चीज़ें पूछी गई। 15 वाले का करेक्ट आंसर 1903 होगा। देखिए 1904 में ल्हासा की संधि होती है, लेकिन उससे पहले यंग हस्बैंड मिशन 1930 में, माफ कीजिएगा 1903 में भेजा जाता है करजन के समय में, और दलाई लामा जो है वो अपना जगह छोड़कर भाग जाते हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 16, इसमें आप देखिए कहा जा रहा है कि सही विकल्प का चयन कीजिए। तो भारत स्त्री मंडल की स्थापना सरला बाला देवी चौधरानी ने की थी। सेवा समिति के संस्थापक श्रीराम वाजपेयी थे। सेवा समिति बॉय स्काउट एसोसिएशन के हृदयनाथ कुंजरू थे, और इसमें से कोई भी विकल्प सही नहीं है, ऐसा दिया है। तो 16 का राइट आंसर क्या होगा? ए वाला हो जाएगा, भारत स्त्री मंडल वाला सही है। बाकी सेवा समिति के संस्थापक हृदयनाथ कुंजरू थे, सेवा समिति बॉय स्काउट एसोसिएशन के संस्थापक श्रीराम वाजपेयी थे। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 15 को, माफ कीजिएगा, क्वेश्चन नंबर 17 को देखते हैं। तो अंबा प्रसाद और अजीत सिंह के द्वारा भारत माता सोसाइटी की स्थापना कब और कहाँ की गई थी, ये चीज़ आपको बतानी है। तो 17 नंबर का ये जो क्वेश्चन है इसे आप देख रहे हैं, ये 1907 में स्टैब्लिश किया जाता है, माफ कीजिएगा 1907 में स्टैब्लिश किया जाता है। अब यहाँ 1907 की डेट दो जगह दी है और साथ में इसकी जो लोकेशन थी वो पंजाब थी, तो इसमें पंजाब वाला जो विकल्प है उसको चुनेंगे, यानी डी वाला हमारा उत्तर है। इसके बाद question number 18, select the correct option among the following. तो रिवॉल्ट दिया है, मेन लीडर दिया है। फकीर रिवॉल्ट का के मेन लीडर कौन थे? बुद्धू भगत थे। रामोसी विद्रोह जो होता था इसमें मजनू शाह का हाथ हुआ करता था। कहने का मतलब ये है कि रामोसी विद्रोह के लीडर मजनू शाह थे। टीपू शाह ने पागलपंथी विद्रोह को लीड किया था और कोल विद्रोह के नेता चित्तूर सिंह थे। अब इसमें आप बताएं कि सही कौन सा है। तो क्वेश्चन नंबर 18 का सी वाला सही होगा, पागलपंथी वाला टीपू से संबंध था, ये आप देख रहे हैं, बाकी सब गलत है। जैसे कि रामोसी विद्रोह जो था इससे चित्तूर सिंह का या चित्तर सिंह का नेतृत्व जो था जुड़ा था। बुद्धू भगत का संबंध किससे था? कोल रिवॉल्ट से था। फकीर विद्रोह से मजनू शाह का संबंध था। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 19 को देखते हैं, इनकरेक्ट ऑप्शन आपको बाहर करना है। तो बालपक्रम राष्ट्रीय उद्यान मिजोरम में है, ब्लैक बक जो है ये गुजरात में है, सभी नेशनल पार्क है। और एरविकुलम नेशनल पार्क जो है ये केरल में है। और सिंगालीला कहाँ पे है? वेस्ट बंगाल में है। बताइए कि इसमें से गलत कौन सा है। तो गलत इसका ऊपर वाला ही है, बालपक्रम मेघालय में है और यहाँ मिजोरम में कर दिया है, तो ये पूर्वोत्तर वाले राज्यों में थोड़ा सतर्क रहिएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी को देखते हैं। इसमें कहा गया कि जो इनकरेक्ट ऑप्शन है उसको बताइए। तो कर्नाटका में डांडेली अंशी बाघ अभ्यारण्य है, छत्तीसगढ़ में पलामू है, केरल में परम्बिकुलम है और असम में ओरंग है। अब इसमें आप बताइए गलत कौन सा है। तो बी वाला गलत है, ठीक है, बी वाले ऑप्शन को चुन लेते हैं। छत्तीसगढ़ पलामू वाला जो दिया है, पलामू असल में कहाँ पे है? झारखंड में है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 21 को देखते हैं, करेक्ट ऑप्शन आपको बाहर करना है। तो मैथान बांध ये बनास नदी पर बना है, कृष्णराज सागर बांध केरल पर बना है, इंदिरा सागर डैम जो है वो नर्मदा पर बना हुआ है, चेरुथोनी डैम जो है वो कर्नाटक कर्नाटक राज्य में स्थित है, ऐसा दिया हुआ है, यहाँ नदी न देके राज्य दे दिया है। तो सही क्या है इसमें से? ट्वेंटी फर्स्ट का करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, ठीक है, सी वाला जो ऑप्शन है वो परफेक्ट है, इंदिरा सागर वाला नर्मदा। मैथान बांध बराकर पर बना है, कृष्णराज सागर बांध ये कर्नाटक में स्थित है, चेरुथोनी बांध जो है वो केरल में है, ठीक है, इस प्रकार की लोकेशन है। इसके बाद अगले वाले प्रश्न में चलते हैं, प्रश्न संख्या 22। यहाँ पर कहा गया है कि झारखंड सुवर्ण रेखा जल विद्युत संयंत्र ये यहीं पर स्थित है, मतलब झारखंड में स्थित है। और मध्य प्रदेश में इंदिरा सागर जल विद्युत संयंत्र है। बाली मेला जो जल विद्युत संयंत्र है वो उड़ीसा में है। तो गलत क्या है इसमें से? 22 का राइट आंसर डी हो जाएगा, बाली मेला वाला इसमें गलत है, ठीक है, मतलब माफ कीजिएगा, इसमें गलत विकल्प का आपको चयन करना था। तो झारखंड जो है ये सुवर्ण रेखा जल विद्युत संयंत्र करेक्ट मैच है। वैसे ही मध्य प्रदेश का इंदिरा सागर अभी आपने डैम को देखा है पीछे, तो ये करेक्ट मैच है। और बाली मेला का उड़ीसा से भी करेक्ट मैच है, तो इसमें से कोई भी ऐसा नहीं है जो कि गलत हो, तो नॉन ऑफ these को इसलिए चुना है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 23 को देखते हैं। पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय जल मार्ग भारत बांग्लादेश प्रोटोकॉल मार्ग से होकर गुजरता है। अब क्वेश्चन नंबर 23 को ध्यान से देखिएगा। देखिए इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, ठीक है, नेशनल वाटरवे नंबर 97। इसके बाद question number 24, select the correct option among the following. तो लॉन्गशियांग जलप्रपात ये पश्चिमी खासी जिला मेघालय में है, तीरथगढ़ जलप्रपात रांची जिले झारखंड में है, हुंडरू जो है ये बस्तर जिला छत्तीसगढ़ में है। आप बताइए कि करेक्ट कौन सा है। तो 24 का राइट आंसर क्या होगा? ए वाला हो जाएगा, लॉन्गशियांग वाला इसमें सही दिया है, बाकी सब गलत है। जैसे कि तीरथगढ़ जलप्रपात जो है वो बस्तर जिला छत्तीसगढ़ में पड़ता है, यहाँ रांची दे रखा है। और हुंडरू जो है वो रांची में है, इस हिसाब से देखेंगे। क्वेश्चन नंबर 25 को देखते हैं, इसमें करेक्ट ऑप्शन आपको बाहर करना है। तो बनिहाल पास ये अरुणाचल प्रदेश और म्यांमार को कनेक्ट करता है। पंगसाऊ जो है ये बनिहाल को काजीगुंड से जोड़ता है। दिहांग पास जो है ये अरुणाचल को मांडले से जोड़ता है। तो सही क्या है फिर? देखिए 25 का राइट आंसर सी हो जाएगा, ठीक है। दिहांग पास वाला सही है, बाकी सब इसमें गलत है। पंगसाऊ जो है वो अरुणाचल को म्यांमार से जोड़ता है।
ठीक है, पंगसाऊ जो है वो अरुणाचल को म्यांमार से जोड़ता है और बनिहाल क्या करता है, ये बनिहाल को काजीगुंड से जोड़ता है। तो इसमें से सी वाला एकमात्र सही था। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स को देखते हैं। करेक्ट ऑप्शन आपको बाहर करना है तो यहाँ ब्लिजर्ड स्थानीय पवन जो है ये स्पेन की है। पुरगा जो है ये असल में टुंड्रा रीजन में प्रवाहित होती है। लेवेंटर जो है वो रूस की हवा है और सांटा आना कहाँ की है, ये साउथ कैलिफोर्निया की है। अब इसमें बताइए सही क्या है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स का राइट आंसर डी हो जाएगा। सांता आना लोकल विंड जो है ये साउथ कैलिफोर्निया की है। बाकी अगर आप देखें तो ब्लिजार्ड जो है ये टुंड्रा रीजन की है, पुरगा जो है ये रूस की है, लेवेंटर जो है वो स्पेन की है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन को देखते हैं। कंट्री और कैपिटल दे रखा है, इनकरेक्ट आपको तलाशना है। तो बहरीन की राजधानी मनामा है, क्रोएशिया की राजधानी बगूटा है और लेबनान की राजधानी बेरूत है, रवांडा की किगाली है। अब इसमें आप देखें कि इनकरेक्ट क्या है। तो देखिए इसका इनकरेक्ट बी वाला ऑप्शन है, क्रोएशिया और बगोटा जो इसमें जोड़ा हुआ है ना, ये वाला गलत है। बोगोटा किसकी है? कोलंबिया की है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट में इनकरेक्ट ऑप्शन आपको बाहर करना है। तो अन्नामलाई हिल्स जो है ये केरल और कर्नाटक दोनों राज्यों में है। पलानी जो है ये तमिलनाडु में है और गढ़वाल की पहाड़ियाँ जो है ये उत्तराखंड में है। नीलगिरी हिल्स जो है ये तमिलनाडु, केरल और कर्नाटक में है। बताइए कि इसमें से गलत कौन सा है। तो ट्वेंटी एट का राइट आंसर ए हो जाएगा। पलानी हिल्स जो है वो तमिलनाडु, यहाँ ध्यान दीजिएगा ए वाला ऑप्शन इसमें गलत है। पलानी हिल्स जो है वो तमिलनाडु में है, गढ़वाल वाला उत्तराखंड में है। लेकिन यहाँ अन्नामलाई को अगर आप देखें तो ये केरल और तमिलनाडु में फैली हुई है। यहाँ पर क्या दिया है? कर्नाटक, तो ये गलत है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन को देखिए, इनकरेक्ट ऑप्शन आपको बाहर करना है। तो दस्ते मार्गो रेजर्ट डेजर्ट जो है ये ईरान में है, ठीक है। दस्ते मार्गो ये एक मरुस्थल का नाम है, तो ये ईरान में है। आटाकामा डेजर्ट जो है ये चिली और चिली और बोलिविया दोनों में फैला हुआ है। इसके अलावा काराकुम डेजर्ट जो है ये तुर्कमेनिस्तान में है। गोबी जो है वो चीन और इंडोनेशिया, चीन और इंडोनेशिया दोनों में फैला है। अब इसमें आप बताइए गलत क्या है। तो ट्वेंटी नाइन का सी वाला इसमें गलत है, क्योंकि दस्ते मार्गो वाला सही है अफगानिस्तान। यहाँ असल में देखिए थोड़ा सा मिस्टेक है, गलत की तलाश नहीं करनी थी, सही की तलाश करनी थी, क्योंकि इसमें जितने भी दिए हुए हैं सभी गलत हैं। केवल एक मात्र ऐसा है जो कि सही है इसमें, और वो है काराकुम वाला, ठीक है। काराकुम वाला जो डेजर्ट की लोकेशन दी है तुर्कमेनिस्तान, वो सही दिया है, तो इसका सी वाला ऑप्शन सही है। इसमें करेक्ट हमें खोजना था, न कि इनकरेक्ट, ठीक है। अब सही है। इसमें दस्ते मार्गो डेजर्ट जो है वो कहाँ पे, अफगानिस्तान में है। आटाकामा डेजर्ट ये साउथ अमेरिका में है, चिली और पेरू में फैला हुआ है, आप कई बार नक्शे में देखते हैं। और हाँ, गोबी डेजर्ट जो है ये पूर्वी एशिया मतलब चीन और मंगोलिया में है, चीन और इंडोनेशिया में कहाँ से चला जाएगा। तो बाकी सब गलत है, एकमात्र इसका सी वाला सही है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी को देखते हैं। थर्टी वाले में कहा गया कि how many states of India touch the border of Myanmar और which of the following state does not touch the border of Myanmar. ये संख्या आपको बतानी है और उस राज्य का नाम बताना है जो कि म्यांमार के बॉर्डर को टच नहीं करता है। तो थर्टी वाले का करेक्ट आंसर डी हो जाएगा, ठीक है। डी वाले को चुन लिया। चार राज्य ऐसे हैं, चार राज्य कौन कौन से हैं? अरुणाचल है, नागालैंड है, मिजोरम है और मणिपुर है।
इसके बाद थर्टी फ़र्स्ट को देखते हैं, सेलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन. तो प्रिंटिंग प्रेस का आविष्कार बेंजामिन फ्रैंकलिन ने किया था। क्लोरीन का आविष्कार कार्ल विलियम सैचल ने या शीले ने किया था। इन्हें शीले भी कहा जाता है शॉर्टकट में। पूरा नाम क्या था? कार्ल विलियम शीले। इसके बाद बाईफोकल लेंस के जो खोज करता थे उनका नाम गुटेनबर्ग था। अब इसमें से आप बताइए सही क्या है? तो थर्टी फ़र्स्ट का बी हो जाएगा। क्लोरीन के आविष्कारक शीले थे, बाकी जो है वो गलत दिया है। प्रिंटिंग प्रेस की प्रिंटिंग प्रेस की रचना या खोज जो है वो गुटेनबर्ग ने की थी और बेंजामिन फ्रैंकलिन ने बायो बाईफोकल लेंस को खोजा था। तो इसका करेक्ट आंसर सिर्फ़ क्लोरीन वाला हो जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी टू को देखते हैं। Which of the following metals are use for making bell metal. अब इसमें आप कॉम्बिनेशन देख लीजिए। तो देखिए थर्टी टू का राइट आंसर ए हो जाएगा। बेल मेटल जो होता है उसमें सेवेंटी सेवन परसेंट कॉपर होता है और ट्वेंटी थ्री परसेंट टिन होता है। तो कॉपर और टिन वाला जो कॉम्बिनेशन है वो इसमें चुनेंगे। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं। Select the incorrect option. Aspirin जो है ये एसिटाइल सैलिसाइक्लिक एसिड होता है। ध्यान दीजिएगा, एसिटाइल सैलिसाइक्लिक एसिड होता है। बोरेक्स जो है ये सोडियम टेट्राबोरेट होता है। कॉस्टिक सोडा जो है ये पोटेशियम हाइड्रोक्साइड होता है और चिली साल्ट पीटर ये सोडियम नाइट्रेट को कहा जाता है। गलत क्या है आप बताइए। देखिए इसका सी हो जाएगा। कॉस्टिक सोडा और पोटेशियम हाइड्रोक्साइड वाला जो ऑप्शन है यही गलत है। ठीक है, कॉस्टिक सोडा क्या होता है? सोडियम हाइड्रोक्साइड होता है, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड नहीं होता। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं। करेक्ट ऑप्शन आपको बाहर करना है तो विटामिन बी वन की कमी से पेलाग्रा, विटामिन बी थ्री की कमी से बेरी बेरी, बी सिक्स की कमी से एनीमिया और ई की कमी से खून का थक्का ही नहीं जमेगा। सही क्या है इसमें से? तो थर्टी फोर का राइट आंसर क्या होगा? सी वाला हो जाएगा। विटामिन बी सिक्स और एनीमिया का जो इसमें जोड़ मिलाया है वो ठीक है। बाकी विटामिन बी वन की कमी से बेरी बेरी होता है, पेलाग्रा जो है वो बी थ्री की कमी से होता है और विटामिन के अगर कम हो जाए तो रक्त का थक्का नहीं जमेगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव को देखते हैं। Which of the following glass is created by combining zinc and barium borosilicate. इनका मिक्सचर बनाएँगे तो कौन सा ग्लास हमें मिलेगा? क्रुक्स क्रुक्स कांच मिलेगा या फिर जेना ग्लास मिलेगा, क्राउन ग्लास मिलेगा, इसमें से कौन सा होगा? थर्टी फाइव का राइट आंसर क्या होगा? बी वाला हो जाएगा, जेना कांच का निर्माण होगा। इसी को कहा जाता है जेना कांच। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स को देखते हैं। इनकरेक्ट ऑप्शन आपको बाहर करना है। तो स्टायरिन ब्यूटाडाइन या ब्यूटाडीन, ये क्या चीज़ है? ये रबर बबल गम होता है और लेक्सान जो है इससे bullet proof bullet proof glass बनते हैं। जो पॉलीस्टाइरीन होता है उससे फोम थर्माकोल का निर्माण होता है। अब इसमें आप बताएँ कि गलत कौन सा है। तो थर्टी सिक्स का डी हो जाएगा, इसमें से कोई भी गलत नहीं है, जितना है वो सभी सही है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन को देखते हैं। कौन सा खनिज नसों और मांसपेशियों के समुचित कार्य में सहायता करता है? अब यहाँ आप देखकर बताएँ। देखिए थर्टी सेवन का बी हो जाएगा, ठीक है, सोडियम। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट में कहा गया कि करेक्ट जो ऑड ऑप्शन है उसको बाहर करिए। अब इसमें ऑड देख लीजिए, गलसुआ यानी जो मम्पस होता है ये वायरस की वजह से होता है, खसरा भी वायरस से होता है, प्लेग भी वायरस से होता है और रेबीज भी वायरस से होता है। अब इसमें बताइए कि एक विषम है कौन सा?
तो विषम का मतलब एक गलत है इसमें से, गलत कौन सा है? ये जो प्लेग वाला है, प्लेग वायरस से नहीं होता है, बैक्टीरिया यानी जीवाणु से होता है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 39 में कहा गया कि लीशमैनिया डोडोवानी नाम का एक प्रोटोजोआ जो है ये एक रोग को फैलाता है। किस रोग का ये वाहक होता है जरा बताइएगा। अब इसमें 39 को अगर आप ध्यान से देखें तो करेक्ट आंसर ए हो जाएगा, काला आजार। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 40 को देखते हैं, which of the following ore is not a magnesium. इसमें से कौन सा मैग्नीशियम का ओर नहीं है? तो 40 वाले का करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। कार्नेटाइट जो है वो मैग्नीशियम का ओर नहीं है, ये किसका है? कार्नेटाइट है, ध्यान दीजिएगा, ये यूरेनियम का ओर है, मतलब यूरेनियम का अयस्क है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, 41 में आगे ही दो ब्लैंक स्पेस है और पूछ रहा है कि किसने 13 दिसंबर और इसके बाद तारीख आपको बतानी है, मतलब सन बताना है कि उस सन को संविधान सभा में ऐतिहासिक उद्देश्य प्रस्ताव को प्रस्तुत किया था। तो उद्देश्य प्रस्ताव के सौजन्यकर्ता कौन थे? पंडित जवाहरलाल नेहरू थे। और डेट क्या थी? 1947 थी कि 1946 थी? 1946 थी। 13 दिसंबर 1946 को संविधान सभा में यह ऐतिहासिक उद्देश्य प्रस्ताव इनके द्वारा पेश किया गया था। तो करेक्ट आंसर इसका बी है। इसके बाद 42 को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 42 में कहा गया कि करेक्ट ऑप्शन कौन सा है? तो finance and staff committee doctor Rajendra Prasad. और क्या है इसके अलावा क्रिडेंशियल कमेटी जो है इसके अध्यक्ष कौन थे? के एम मुंशी थे। हाउस कमेटी के अध्यक्ष अल्लादी कृष्णा स्वामी अय्यर थे। और बिजनेस कमेटी के अध्यक्ष कौन थे? पट्टाभी सीतारमैया थे। अब इसमें आप बताइए कि सही क्या है। तो 42 का राइट आंसर क्या होगा? ए वाला हो जाएगा। ठीक है, फाइनेंस एंड स्टाफ कमेटी, यही वाला इसमें एकमात्र सही है। बाकी अगर आप देखें तो प्रत्यायक समिति जो थी उसके अल्लादी कृष्णा स्वामी अय्यर थे और सदन समिति जो थी उसके अध्यक्ष कौन थे? पट्टाभी सीतारमैया, कार्य संचालन समिति के के एम मुंशी। इसके बाद क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट यानी 43 इनकरेक्ट ऑप्शन आपको बाहर करना है। नेशनल एंथम जो है अडॉप्ट की जाती है 1950 में, नेशनल सॉन्ग जो है उसको भी अडॉप्ट किया जाता है 1950 में ही। Doctor Rajendra Prasad as first president of India 1950 और national flag was adopted in 1950, सब 1950 में ही अडॉप्ट किया जाता है, ऐसा दिया है। गलत क्या है इसमें से? तो गलत इसका डी वाला है। राष्ट्रीय ध्वज को अपनाया जाता है कब? राष्ट्रीय ध्वज को बहुत पहले ही अपना लिया जाता है, 22 जुलाई 1947, तो यहाँ पर वही गलत दिया है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 44 में कहा गया कि मूल संविधान के संस, हिंदी संस्करण का सुलेखन किसके द्वारा किया गया था। अब इसमें आप नाम देखें तो 44 का राइट आंसर क्या होगा? सी वाला हो जाएगा, बसंत कृष्ण वैद्य के द्वारा इसको तैयार किया गया था, नाम याद रखिएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 45 को देखते हैं, इनकरेक्ट ऑप्शन आपको बाहर करना है। तो यूएस के कॉन्स्टिट्यूशन से हमने इंपीचमेंट ऑफ द प्रेसिडेंट को लिया है, ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन से हमने सिंगल सिटीजनशिप के प्रोविजन को लिया है, ऑस्ट्रेलियन कॉन्स्टिट्यूशन से हमने कॉन्करेंट लिस्ट को लिया है और कुछ भी इसमें से गलत नहीं है ऐसा कहा गया। तो 45 का डी हो जाएगा, सभी सही है। ठीक है, जितना दिया है वो सभी सही है और इसीलिए इसमें से कोई नहीं का विकल्प चुनेंगे ताकि कोई गलत ना हो। इसके बाद 46 को देखते हैं, provision relating relating to administration of tribal area of which of the following state have not been given in the six schedule. अब इसमें राज्य का नाम आपको देखना पड़ेगा, कौन सा राज्य होगा जरा बताइए। तो देखिए 46 का राइट आंसर क्या होगा? बी वाला हो जाएगा, मतलब सिक्किम राज्य है। छठवीं अनुसूची में असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम राज्यों के लिए जो जनजातीय प्रशासन है उसका प्रावधान किया गया है, लेकिन सिक्किम के लिए नहीं किया गया। क्वेश्चन नंबर 47 को देखते हैं, which of the following state does not comes under the Mahadayi water dispute tribunal, Mahadayi नदी का जो वाटर डिस्प्यूट ट्रिब्यूनल बना हुआ है उसके अंदर कौन सा राज्य नहीं आता है? तो क्वेश्चन नंबर 47 में ए वाला हो जाएगा, केरल उससे बाहर है, गोवा, कर्नाटक और महाराष्ट्र उसमें झगड़े में जुड़े हुए हैं, तो केरल इससे बाहर है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 48 में कहा गया कि इनकरेक्ट ऑप्शन को बाहर करिएगा, तो अनुच्छेद इकसठ में राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाने की प्रक्रिया का वर्णन है और अनुच्छेद छिहत्तर में भारत का महान्यायवादी है, 126 जो है उसमें अध्यादेश जारी करने की राष्ट्रपति की शक्ति है और राष्ट्रपति को सर्वोच्च न्यायालय से परामर्श लेने का अधिकार है, ये है 143। अब इसमें आप बताइए गलत कौन सा है? तो 48 को अगर आप देखें तो सी वाला गलत है इसमें, ठीक है। जो राष्ट्रपति की अध्यादेश जारी करने की शक्ति है वो असल में 123 में है, यानी 123वें नंबर के आर्टिकल में दिखाई देती है और यहाँ पर 126 दे रखा है, तो सी वाला ऑप्शन गलत है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 49 को देखते हैं, under which of the following article the special provision with respect to the state of Arunachal Pradesh have been given. अब इसमें आप देखें आर्टिकल नंबर कौन सा है, तो आर्टिकल नंबर तो सब में सेम है, बस क्लॉज का फर्क है, तो क्लॉज के हिसाब से जरा ध्यान दीजिएगा। देखिए क्वेश्चन नंबर 49 का बी हो जाएगा, 371 क्लॉज एच, देख रहे हैं three three seventy one clause H. इसके बाद क्वेश्चन नंबर 50, इसमें आपको इनकरेक्ट ऑप्शन बाहर करना है, तो अशोक मेहता कमेटी 1977, जीवी के राव कमेटी 1985, एल एम सिंघवी की जो कमेटी थी 1986 और थुंगन कमेटी की जो डेट, डेट थी वो 1998 है। अब इसमें से आप बताइए गलत कौन सा है, तो गलत इसका डी वाला है, थुंगन कमेटी की डेट 1988, यहाँ आप देखें 1998 दिया है ना, तो ये 1988 यानी 1988 थी। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, 51 में कहा जा रहा है कि इनकरेक्ट बताइए कौन सा है, तो असम का है अम्बुवाची फेस्टिवल, सही है, दक्कन फेस्टिवल आंध्र का है और उगादी फेस्टिवल जो है वो कर्नाटक का है और नोंग क्रेम नाम का जो महोत्सव मनाया जाता है ये असल में नागालैंड का है। बताइए इसमें से गलत कौन सा है, तो गलत इसका डी वाला है। नोंग क्रेम अगर आप देखें तो ये मेघालय का है, न कि नागालैंड का, बाकी जितने हैं वो सब सही है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 52 में आप देखें इनकरेक्ट ऑप्शन आपको बाहर करना है, तो यूनेस्को की cultural world heritage heritage sites दी हुई है और ईयर ऑफ नोटिफिकेशन दे रखा है। तो धौलावीरा को 2021 में डिक्लेयर किया जाता है, काकतीय रुद्रेश्वर टेम्पल जो है ये रामप्पा टेम्पल वाला है तो ये 2021 में डिक्लेयर होता है। जयपुर सिटी जो है ये भी 2021 में डिक्लेयर होती है। Archaeological site of Nalanda Mahavihara ये 2016 में डिक्लेयर होता है। बताइए गलत क्या है, तो 52 का राइट आंसर इसमें सी हो जाएगा। जयपुर शहर को 2021 में डिक्लेयर नहीं किया जाता है, बल्कि जयपुर शहर को पिछले साल यानी 2020 में डिक्लेयर किया गया था और ये दोनों इस साल के हैं, ध्यान दीजिएगा। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 53 में कहा गया कि फेस्टिवल दिया है, मंथ दिया है, इसमें से करेक्ट ऑप्शन को बाहर करिएगा। तो 53 को अगर आप ध्यानपूर्वक देखें तो इसका करेक्ट आंसर ए हो जाएगा। मतलब ओणम और अगस्त वाला सीजन इसमें सही मैच है, बाकी पोंगल जनवरी में है, उगादी जो है वो मार्च में है, बिशु जो है वो अप्रैल में है, तो ए वाला सही है इसका। क्वेश्चन नंबर 54 में अगर आप देखें तो इसमें कहा गया कि इनकरेक्ट ऑप्शन बताइए कौन सा है। आर्कियोलॉजिकल सर्वे का जो हेडक्वार्टर है वो नई दिल्ली में है और इसके साथ एंथ्रोपोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया इसका जो मुख्यालय है वो नई दिल्ली में है। नेशनल आर आर्काइव्स ऑफ इंडिया, ठीक है, मतलब राष्ट्रीय अभिलेखागार, इसका भी नई दिल्ली में है और साथ में national gallery of modern art ये भी नई दिल्ली में है। इसमें से गलत कौन सा है? तो गलत इसमें से अगर आप देखें तो बी वाला है। भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण वाला तो ठीक दिया है, लेकिन मानव विज्ञान सर्वेक्षण वाला वो कहाँ पे? कोलकाता में है, नई दिल्ली में नहीं है। तो ये वाला ऑप्शन इसमें से गलत है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 55 को देखते हैं। करेक्ट ऑप्शन आपको बाहर करना है तो वासुदेव कमेटी का संबंध जो था वो नाबार्ड की स्टैब्लिशमेंट से था। जस्टिस ए के माथुर कमीशन जो था ये छठवें पे कमीशन से जुड़ा हुआ था। और इसके अलावा श्री यहाँ आप देख रहे हैं शिवरामन कमेटी जो है इसका संबंध किससे है? एनबीएफसी सेक्टर रिफॉर्म से है। जबकि कुमार मंगलम बिमला बिरला रिपोर्ट जो है असल में कुमार मंगलम बिरला रिपोर्ट ये संबंधित है किससे? कॉर्पोरेट गवर्नेंस से। अब इसमें आप देखकर बताएँ सही क्या है। तो पचपनवे का एकमात्र जो कुमार मंगलम बिरला रिपोर्ट है वही सही है, बाकी जितने हैं वो गलत हैं। जैसे इसमें आप इसे मार्क कर लीजिए पहले। देखिए ए वाले में वासुदेव कमेटी जो है वो एनबीएफसी क्षेत्र में रिफॉर्म से जुड़ी हुई है। ए के माथुर कमी, कमी इसे कमीशन कह लीजिए या कमेटी कह लीजिए, तो ये सेवेंथ पे कमीशन से जुड़ी हुई है। यहाँ पर क्या लिखा है? छठवां पे कमीशन। और शिवरामन कमेटी का संबंध नाबार्ड के स्टैब्लिशमेंट से है, इसे हमने देखा। क्वेश्चन नंबर 56 को देखते हैं। करेक्ट ऑप्शन आपको बाहर करना है तो इसमें यूएन हैबिटेट ये रिपोर्ट पब्लिश करता है और रिपोर्ट का नाम क्या है? Emission gap report. UN Nations, यहाँ माफ कीजिएगा, यूनाइटेड नेशंस इन्वायरमेंट प्रोग्राम जो है ये रिपोर्ट पब्लिश करता है जिसका नाम है world cities report. International energy agency जो है रिपोर्ट पब्लिश करती है South East Asia energy outlook. None of these का भी ऑप्शन है, आप बताइए सही क्या है। तो क्वेश्चन नंबर 56 का राइट आंसर क्या होगा? सी वाला हो जाएगा, अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी वाला जो इसमें एकमात्र विकल्प है वो सही दिया है। संयुक्त राष्ट्र पर्यावास के द्वारा वर्ल्ड सिटीज रिपोर्ट को जारी किया जाता है और एमिशन गैप रिपोर्ट को कौन जारी करता है? ये यूएनईपी के द्वारा जारी की जाती है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 57 को देखते हैं। करेक्ट ऑप्शन आपको बाहर करना है तो कृषि और खाद्य संगठन, माफ कीजिएगा, खाद्य और कृषि संगठन, इसका जो हेडक्वार्टर है वो बर्न में है जो कि है स्विट्जरलैंड में। और उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन जो है मतलब नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, इसका ब्रुसेल्स में है अर्थात बेल्जियम में। और यूनिवर्सल पोस्टल यूनियन का जो हेडक्वार्टर है वो रोम में है अर्थात इटली में। क्वेश्चन नंबर 57 बी वाला ऑप्शन इसमें परफेक्ट होगा जो कि सही है, बाकी जितने हैं गलत हैं। जैसे कि खाद्य और कृषि संगठन जो है यानी फूड एंड एग्रीकल्चर एफएओ का जो हेडक्वार्टर है वो रोम में है मतलब इटली में। और इसमें आप देखें कि पोस्टल यूनियन का जो हेडक्वार्टर है वो स्विट्जरलैंड में है, इसे हमने देखा। क्वेश्चन नंबर 58 में देखें आप, इनकरेक्ट इसमें भी तलाशना है। तो क्रोमाइट के प्रोडक्शन में भारत जो है वो पूरी दुनिया में फिफ्थ पोजीशन पे है। बॉक्साइट के प्रोडक्शन में पांचवें स्थान पे, मतलब फिफ्थ पोजीशन इसमें भी है। ग्रेफाइट के प्रोडक्शन में फोर्थ रैंक है भारत की। अब इसमें से आप बताइए कि गलत क्या है। तो 58 का ऊपर वाला ही गलत है। क्रोमाइट के प्रोडक्शन में भारत जो है वो चौथे स्थान पर है, न कि पांचवें, यहाँ पे फोर्थ पोजीशन होगी, ठीक है, बाकी सब सही है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 59 में कहा गया कि which of the following state does not comes under the top three copper producing state of India. अब इसमें आप देखें तो 59 का राइट आंसर क्या होगा? सी वाला हो जाएगा। टॉप थ्री जो कॉपर प्रोड्यूसिंग स्टेट है उसमें मध्य प्रदेश है, राजस्थान है और झारखंड है। इसमें से ओडिशा को बाहर कर लेंगे। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 60 को देखते हैं। कौन से टॉप थ्री मूंगा प्रोड्यूसिंग, मूंगा रेशम प्रोड्यूसिंग जो स्टेट है उसमें नहीं आते।
मतलब मूँगा रेशम उत्पादक राज्यों में टॉप थ्री में कौन सा शामिल नहीं है, जरा देखिए। तो देखिए साठवें का करेक्ट आंसर इसमें से क्या होगा? ए वाला हो जाएगा। कर्नाटका उससे बाहर है, बाकी असम, मेघालय और अरुणाचल तो है ही है। मतलब असम पहले नंबर पर है, उसके बाद मेघालय है, फिर अरुणाचल है। बात हो रही है मूँगा रेशम की। इसके बाद 61 को देखते हैं, कौन सा राज्य top three grape producing states के अंतर्गत नहीं आता है? तो ग्रेप्स के प्रोडक्शन में अगर देखा जाए तो महाराष्ट्र पहले नंबर पर है, उसके बाद है कर्नाटक, फिर है तमिलनाडु। तो इसमें से आंध्र प्रदेश जो है वो बाहर हो जाता है, यानी सी वाले ऑप्शन को चुन लेते हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 62 को देखते हैं, करेक्ट ऑप्शन आपको बाहर करना है। तो largest mushroom producing state of India Tripura है। Meat producing state of India जो है लार्जेस्ट है, मतलब नंबर वन है, वो कौन सी है? महाराष्ट्र है। Potato producing state of India West Bengal और total food grain producing state of India Uttar Pradesh. बताइए कि इसमें से करेक्ट कौन सा है? तो लास्ट वाला जो डी वाला ऑप्शन है वही सही है, बाकी जितने हैं वो गलत है। ठीक है, टोटल फूड ग्रेन के मामले में यूपी जो है वो नंबर वन है। बाकी अगर आप देखें तो मशरूम के उत्पादन में भी यूपी नंबर वन है, मांस के उत्पादन में भी यूपी नंबर वन है और आलू उगाने में भी हम लोग आजकल सबसे टॉप पर चल रहे हैं। तो ये हमने देखा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 63 को देखते हैं। इसमें कहा गया कि कौन सी फसल चार प्रकार की फसलों के अंतर्गत आती है। मतलब एक ही फसल है लेकिन उसको चार वेराइटी में हम डाल सकते हैं। मतलब वो कॉमर्शियल भी है, प्लांटेशन भी है, कैश क्रॉप भी है और एनर्जी क्रॉप भी है। इतने सारे उसके जो यहाँ वेराइटी है वो दिखाई दे रही है। तो ऐसी फसल कॉटन है, शुगर केन है, जूट है या फिर टी है, बताइए। तो ये बी वाला हो जाएगा शुगर केन। ठीक है, शुगर केन यानी गन्ना इस प्रकार की फसल है। इससे एथिल अल्कोहल और मतलब एथेनॉल का उत्पादन हो सकता है। इसके अलावा इसे कैश क्रॉप के तौर पे यूज़ करते ही हैं, कॉमर्शियल यूज़ किया ही जा सकता है। प्लांटेशन वाला ये होता ही है, इसकी पेड़ी जो है वो रोपी जाती है गांठ पर से काट काट कर, तो ये चीज़ है। अब इसके बाद चलते हैं अगले वाले की ओर। क्वेश्चन नंबर 64 में कहा गया कि in which of the following crop major weeds like propanil, यहाँ कुछ जो वीड्स हैं, वीड्स का मतलब घास या खरपतवार, उनके नाम दिए हैं। तो प्रोपेनिल, इसके अलावा ब्यूटाक्लोर, फ्लूरोक्लोरिन, इस प्रकार के खरपतवारों का जो इसमें समावेश है वो देखा जाता है। मतलब यूज्ड यहाँ लिखा हुआ है ना, तो यहाँ यूज्ड का मतलब क्या है कि खरपतवार नाशी का इस्तेमाल किया जाता है। अब इसमें आप देखें तो देखिए धान है, बाजरा है, ज्वार है, गेहूँ है, इसमें से कौन सा होगा? क्वेश्चन नंबर 64 का राइट आंसर ए हो जाएगा। ठीक है, धान में ये सब दिखाई देता है, पैडी में। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 65 में देखें, करेक्ट ऑप्शन आपको बाहर करना है। तो central soil salinity research institute जो है वो हिसार में है। Central plantation crop research institute जो है वो कासरगोड में है। Central institute for research on buffalo ये आपका करनाल में है। तो इसमें आप देखें कि करेक्ट कौन सा है। तो करेक्ट इसका बी वाला है, एकमात्र जो वृक्षारोपण फसल अनुसंधान संस्थान यहाँ दिया हुआ है कासरगोड में है। कासरगोड का मतलब क्या, केरल में है। बाकी सब गलत है। मृदा लवणता अनुसंधान संस्थान आपका करनाल में है और भैंस अनुसंधान संस्थान जो है वो हिसार में है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, which of the following type of soil had the deficiency of nitrogen, phosphorus and potash and lime. ये सभी चीज़ें जो है वो उसमें डिफिशियंट होती हैं, तो ऐसी कौन सी मिट्टी है? तो क्वेश्चन नंबर 66 का करेक्ट आंसर क्या होगा? डी वाला हो जाएगा, ये लेटेराइट सॉइल होती है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 67 में कहा जाता है कि अंतर्राष्ट्रीय प्राकृतिक रेशे वर्ष और अंतर्राष्ट्रीय परिवार कृषि वर्ष से संबंधित जो विकल्प है उसका चयन करिए।
मतलब इन वर्षों का यहाँ पे आपको जिक्र किया गया है, कौन से हैं ये पहचानना है। तो 67 का राइट आंसर क्या होगा? सी वाला हो जाएगा। 2009 जो है ये प्राकृतिक रेशों का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष है और 2014 जो है वो पारिवारिक कृषि वर्ष है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? सी वाला हो जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 68 को देखते हैं, करेक्ट ऑप्शन आपको बाहर करना है। तो येलो कलर जो टर्मरिक का है वो करक्यूमिन की वजह से होता है। कैरेट का जो ऑरेंज कलर होता है वो असल में एंथोसाइनिन की वजह से होता है। और इसके साथ शलजम में जो एक बिटर टेस्ट होता है या चरपराहट जैसी होती है वो कैरोटिन की वजह से होती है। कैल्शियम ऑक्सीलेट की वजह से गाजर में लाल रंग पाया जाता है। सही क्या है आप बताइए। तो देखिए अड़सठवां जो आप देख रहे हैं इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? ए वाला हो जाएगा, येलो कलर वाला, ये जो करक्यूमिन है इसकी वजह से हल्दी में देखा जाता है। गाजर में नारंगी रंग कैरोटिन की वजह से होता है। शलजम में चरपराहट जो स्वाद महसूस होता है वो कैल्शियम ऑक्सीलेट की वजह से होता है, पालक में भी वो पाया जाता है। और गाजर में लाल रंग होता है एंथोसाइनिन की वजह से। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 69 में कहा गया कि कौन सी गाय की देसी दूध दूध देने वाली नस्ल को नेल्लोर के नाम से जाना जाता है। अब इसमें आप देखें तो 69 का करेक्ट आंसर क्या होगा? बी वाला हो जाएगा, ओंगोल गाय जो होती है उसको कहा जाता है, ठीक है, ओंगोल वेराइटी। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 70 को देखते हैं, सेलेक्ट द ऑड ऑप्शन. तो मक्का जो है उसको दोमट मिट्टी यानी लोम सॉइल चाहिए होती है, ज्वार को भी वही मिट्टी चाहिए, बाजरे को भी वही चाहिए, गेहूं को भी वही चाहिए। ऑड कौन सा है जरा बताइए। तो इसमें सी वाला जो है वो ऑड है, ठीक है, सी वाला मतलब बाजरा का जो दिया हुआ है दोमट, यहाँ ये इसमें से अलग है। बाजरे को बलुई मिट्टी चाहिए होती है, बलुई के साथ दोमट होगी तो चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन बाकी जो है उनके लिए लोम सॉइल ठीक है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 71। टेट्रासाइक्लिन जो है ये असल में पेन किलर है, पेनिसिलिन जो है ये एक्सेसिव डाइजेस्टिव है, ठीक है, मतलब बहुत ज़्यादा पाचक है। और एट्रोपिन जो होता है ये बैक्टीरिसाइड है, मतलब ये बैक्टीरिया रोधी है, जीवाणुनाशक। हाइड्रोक्लोरोक्विन जो है वो मलेरिया रोधी दवा, दवा है। इस प्रकार से दिया है। अब इसमें बताइए सही क्या है। तो 71 का राइट आंसर क्या होगा? डी वाला हो जाएगा। हाइड्रो हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन जो दिया हुआ है मलेरिया रोधी दवा, ये सही दिया है। बाकी जितने हैं वो गलत दिए हैं, जैसे कि टेट्रासाइक्लिन जो है वो जीवाणुनाशक है, पेनिसिलिन जो है वो भी जीवाणुनाशक है, और एट्रोपिन जो होती है ये दर्द निवारक के तौर पर यूज की जाती है। 72 को देखते हैं, which of the following state has the maximum number of cities with population more than 1 lakh in the whole country after Uttar Pradesh as per data of census 2011 based on municipal corporation. ये ध्यान दीजिएगा। अब इसमें आप देखें कौन सा राज्य होगा, तो 72 का राइट आंसर क्या होगा? बी वाला हो जाएगा, वेस्ट बंगाल, ठीक है। इसके बाद चलते हैं 73 नंबर के क्वेश्चन की ओर, जिसमें पूछा गया है कि जनगणना 2011 के डाटा के हिसाब से उत्तर प्रदेश निम्नलिखित में से कौन से तीन, उत्तर प्रदेश में निम्नलिखित में से कौन से तीन योजनाबद्ध नगर हैं, मतलब प्लान्ड सिटीज हैं। तो यहाँ पर प्लान्ड सिटीज का जो तीन तीन का ग्रुप दिया है उसे आप देखिए। क्वेश्चन नंबर 73 का राइट आंसर क्या होगा? डी हो जाएगा। नोएडा है, ग्रेटर नोएडा है और न्यू कानपुर सिटी है, इसीलिए डी वाले ऑप्शन को इसमें चुनना पड़ रहा है क्योंकि ऐसा कोई पेयर दिया नहीं था। कौन कौन से हैं? नोएडा है, ग्रेटर नोएडा है और न्यू कानपुर सिटी है। क्वेश्चन नंबर 74 को देखिएगा, highest population growth rate in percent had been recorded which of the following state as per data of census 2011। अब इसमें आप देखें तो कौन सा राज्य होगा? इसका ए वाला सही होगा, ठीक है, तमिलनाडु राज्य इसमें शामिल है।
मतलब इसमें अगर आप देखें तो तमिलनाडु का प्रतिशत कितना है? पंद्रह दशमलव छः सात है, त्रिपुरा का चौदह दशमलव आठ जीरो है, कर्नाटक का पंद्रह दशमलव छः जीरो है और पश्चिम बंगाल का तेरह दशमलव आठ फीसदी है। ऐसे होगा। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फाइव को देखते हैं। Which of the following union territory does not come under the top four union territory in term of population as per data of census 2011? इसमें से आप देख लीजिए, तो देखिए क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फाइव का करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, लक्षद्वीप। ठीक है, लक्षद्वीप इससे बाहर है, मतलब दिल्ली, पुडुचेरी, चंडीगढ़, अंडमान निकोबार द्वीप समूह, उसके बाद दादरा नगर हवेली, ये टॉप फाइव जो यूटीज हैं उनके नाम दिए हुए हैं। इसके बाद 76 को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 76 में कहा गया कि according to Uttar Pradesh budget 2021-22 centre of excellence is being is being established on paddy under the agricultural university of which of the following city. तो कानपुर दिया है, मेरठ दिया है, बांदा दिया है, अयोध्या दिया है। क्वेश्चन नंबर 76 का करेक्ट आंसर डी हो जाएगा, अयोध्या। ठीक है, अयोध्या। इसके बाद चलते हैं अगले वाले की ओर, यानी अगले प्रश्न की ओर। क्वेश्चन नंबर 77, इसमें कहा गया कि how many urban bodies are there in the state of Uttar Pradesh at present as per the Uttar Pradesh budget 2021-22। इसमें सीधा सीधा नंबर बताना है। तो नंबर के अकॉर्डिंग अगर आप देखें तो 1 अप्रैल 2020 तक का जो आंकड़ा था उसमें करीब छह सौ बावन नगरीय निकाय थे, लेकिन इनकी संख्या अब बढ़कर हो गई है 734। तो इसीलिए करेक्ट आंसर इसमें से कौन सा होगा? इसका डी वाला हो जाएगा 738, माफ कीजिएगा, इसका जो बी वाला ऑप्शन है वो हो जाएगा 734। ठीक है, इसके बाद अगले वाले को देखते हैं। यहाँ पर देखिए पूछा गया है कि निम्नलिखित में से, ये प्रश्न है ना आपका, तो इसमें ध्यान दीजिएगा, निम्नलिखित में से जो अत्याधुनिक सूचना प्रौद्योगिकी परिषद परिसर है उसका निर्माण प्रस्तावित है कहाँ पर, मतलब कौन से क्षेत्र में प्रस्तावित है, वो जगह नाम, जगह का नाम आपको बताना है, जिसमें सूचना प्रौद्योगिकी के लिए देश का सबसे बड़ा इंक्यूबेशन, इंक्यूबेशन सेंटर बनाया जाएगा। अब इसमें जगह का नाम आप देख लीजिए, तो 78 का करेक्ट आंसर क्या होगा, डी वाला हो जाएगा। ठीक है, डी वाले ऑप्शन को चुनेंगे। नादरगंज जो है लखनऊ का, ठीक है, नादरगंज, यहाँ पे आप डी वाले को पहले चुन लीजिए, नॉन ऑफ दीज, क्योंकि इसमें दिया नहीं है। नादरगंज जो लखनऊ का है वहाँ 40 एकड़ में करीब अत्याधुनिक सूचना प्रौद्योगिकी परिसर का जो निर्माण है वो प्रस्तावित है। ये चीज़ है, देश का सबसे बड़ा इंक्यूबेशन सेंटर वगैरह वो बनेगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 79 को देखते हैं। यहाँ करेक्ट ऑप्शन आपको बाहर करना है। तो सबसे ज़्यादा महिला आबादी वाला जिला प्रयागराज है, सबसे ज़्यादा आबादी वाला जिला मुरादाबाद है, सबसे कम आबादी वाला जिला चित्रकूट है और सबसे ज़्यादा पुरुष आबादी वाला जिला आजमगढ़ है। अब इसमें आप देखकर बताएं तो इसका ए वाला ऑप्शन ही करेक्ट है, बाकी सब जो है वो गलत है। असल में सबसे ज़्यादा आबादी प्रयागराज की, सबसे कम आबादी जो है महोबा की, सबसे ज़्यादा पुरुष आबादी भी प्रयागराज की, सबसे ज़्यादा महिला आबादी भी प्रयागराज की। इसके बाद चलते हैं अगले वाले की ओर। क्वेश्चन नंबर 80, इसमें कहा गया कि select the correct option related to top three district with maximum schedule caste population. अब इसमें आप देखें तो प्रयागराज है, हरदोई है, लखीमपुर खीरी है, आजमगढ़, प्रयागराज, सीतापुर, ऐसे करके ऑप्शन दिया है। क्वेश्चन नंबर 80 का राइट आंसर क्या होगा, सी वाला हो जाएगा। मतलब इसमें अगर आप देखें सीतापुर, प्रयागराज, हरदोई, ये वाला ऑप्शन। उसके बाद अगर आप देखें तो आजमगढ़ है, फिर लखीमपुर खीरी। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 81 में चलते हैं। इसमें कहा गया कि select the correct option among the following related to one district one product scheme in Uttar Pradesh. तो अब इसमें आप देखें, देखिए इसका बी हो जाएगा। यहाँ पर सही का तलाश आपको करना था तो बी वाला यानी बस्ती का काष्ठ शिल्प सही दिया है। बांदा का क्या हो जाएगा? शजर पत्थर हो जाएगा। बस्ती को चुन लीजिए, वो सही दिया है। अमरोहा का संगीत वाद्य यंत्र हो जाएगा, यहाँ चीनी मिट्टी के बर्तन दिया है। बुलंदशहर के चीनी मिट्टी के बर्तन इस प्रकार से हम देखेंगे। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 82 को देखते हैं। यहाँ करेक्ट ऑप्शन आपको बाहर करना है। शाकंभरी देवी का मंदिर मेरठ में है और भारद्वाज आश्रम और अक्षय वट जो है वो आजकल लोग देखने के लिए सहारनपुर में जा रहे हैं। और औघड़नाथ का मंदिर देखने के लिए प्रयागराज में आइए। दशावतार मंदिर अगर दर्शन करना है तो ललितपुर में जाना है, देवगढ़। अब इसमें आप देखें कि सही कौन सा है, पहचानना आसान है, इसका डी वाला ही एकमात्र सही है, बाकी सब गलत है। शाकंभरी देवी कहाँ पर है? ये सहारनपुर के, ठीक है, तो सहारनपुर हो गया। भारद्वाज आश्रम, अक्षयवट, अकबर का किला और गंगा यमुना का संगम, ये सब कहाँ मिलेगा? प्रयागराज में मिलेगा, तो ये गलत दिया है। औघड़नाथ का टेम्पल कहाँ पे है? तो औघड़नाथ वाला जो मंदिर है वो मेरठ में है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, Question number next, question number 83 में कहा गया कि सही विकल्प का चयन करिए। अब इसमें देख लीजिए, तो देखिए 83 का इसमें लोक कला संग्रहालय दिया है लखनऊ में, राष्ट्रीय स्वतंत्रता संग्राम संग्रहालय जो है वो फर्रुखाबाद में दिया है, पुरातत्व संग्रहालय मेरठ में दिया है। डी वाले में कहा है कि कुछ भी सही नहीं है, तो इसमें ऊपर वाला सही है, लोक कला संग्रहालय की लोकेशन लखनऊ, ये सही दिया है, तो ए वाले ऑप्शन को चुनते हैं। बाकी स्वतंत्रता संग्राम संग्रहालय का मेरठ हो जाएगा और पुरातत्व संग्रहालय का फर्रुखाबाद हो जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 84 को देखते हैं, करेक्ट ऑप्शन आपको बाहर करना है, तो main drama institute of Uttar Pradesh यहाँ दे रखे हैं, जैसे कि जन नाट्य संघ जो है वो गाजीपुर में है, साधना ड्रामेटिक आर्ट सेंटर जो है वो आगरा में है, अभिनय ज्योति जो है वो वाराणसी में है और मध्यम नाट्य संस्थान जो है, माध्यम नाट्य संस्थान, ये असल में कहाँ पे है? गाजियाबाद में है। अब इसमें आप देखें तो 84 का राइट आंसर क्या होगा? सी वाला हो जाएगा, अभिनय ज्योति जो दिया हुआ है वही एकमात्र सही है, वाराणसी। बाकी जितने हैं वो सब गलत हैं, जैसे कि भारतीय जन नाट्य संघ जो है वो आगरा में है, ठीक है, साधना नाट्य कला केंद्र गाजियाबाद में है और मध्यम नाट्य संस्थान जो है वो गाजीपुर में है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 85 में कहा गया कि which of the following major folk dance is perform by the Ahir of Bundelkhand. तो यहाँ चरकुला है, इसके अलावा पाई डंडा है, नटवरी है और चौरसिया है। अब इसमें आप देखकर बताइए, तो क्वेश्चन नंबर 85 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी वाला हो जाएगा, पाई डंडा, ठीक है, पाई डंडा का संबंध बुंदेलखंड के जो अहीर लोग हैं उनसे है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 86 में कहा गया कि किस देश के प्रधानमंत्री या किस देश की प्रधानमंत्री संयुक्त राष्ट्र प्रायोजित सतत विकास समाधान नेटवर्क के द्वारा सतत विकास लक्ष्यों को प्राप्त करने हेतु एसडीजी प्रगति पुरस्कार से सम्मानित हुई हैं। तो ये कहाँ के राष्ट्रपति, माफ कीजिएगा, कहाँ के प्रधानमंत्री हैं, उस देश का नाम आपको बताना है। तो क्वेश्चन नंबर 86 का करेक्ट आंसर क्या होगा? ए वाला हो जाएगा बांग्लादेश।
इसके बाद क्वेश्चन नंबर 87 को देखते हैं। Which union minister Piyush Goyal had recently launch the national single window system for investor and businesses. अब इसमें आप देखें तो यहाँ पर कुछ चीज़ें दी हुई हैं, लेकिन समस्या ये है कि अंग्रेजी वाले प्रश्न में उत्तर दे दिया है। यहाँ पीयूष गोयल जी का नाम एडवांस में दे दिया है। सीधा सीधा पूछना चाहिए था कि किस किस केंद्रीय मंत्री के द्वारा ये सिस्टम लॉन्च किया गया है, तो पीयूष गोयल जी के द्वारा लॉन्च किया गया है और गलती से अंग्रेजी वाला पोर्शन ही पढ़ दिया गया, तो उसमें आंसर आपको मिल गया है, लेकिन ये चीज़ आपको याद होनी चाहिए। देखिए नेशनल सिंगल विंडो सिस्टम, तो इसको लॉन्च किसके द्वारा किया गया? पीयूष गोयल जी के द्वारा किया गया। इसके बाद आगे बढ़ते हैं और इसका उद्देश्य भी देख लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 88 में कहा गया कि एशियाई विकास बैंक ने चालू वित्तीय वर्ष 2021-22 इसके लिए भारत के आर्थिक विकास के अनुमान को संशोधित कर दिया है। कितने परसेंट पर संशोधित किया गया है ये देखिए। तो क्वेश्चन नंबर 88 का राइट आंसर क्या होगा? सी वाला होगा, मतलब 10 फीसदी कर दिया गया है, तो सी वाले ऑप्शन को चुनेंगे। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 89 को देखते हैं। नोबेल शांति पुरस्कार विजेता को संयुक्त राष्ट्र महासचिव ने छिहत्तरवीं संयुक्त राष्ट्र महासभा में एक सतत विकास लक्ष्य अधिवक्ता के तौर पर नियुक्त किया है। ये आपको दिया हुआ है। अब ये कौन से हैं, मतलब कौन सी विजेता या कौन से विजेता है, इसमें देखिए। क्वेश्चन नंबर 89 का बी वाला हो जाएगा कैलाश सत्यार्थी। ठीक है, कैलाश सत्यार्थी को यहाँ पे एंटोनियो गुतरेस के द्वारा जो छिहत्तरवीं संयुक्त राष्ट्र महासभा है उसमें अधिवक्ता के तौर पे अपॉइंट किया गया है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 90 को देखते हैं। इसमें कहा गया कि कौन सा दिवस छब्बीस छब्बीस सितंबर 2021 को नहीं मनाया जाता है। यहाँ पे 90 नंबर के क्वेश्चन को आप देख रहे हैं, इसका ए हो जाएगा international day for sign language. इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, ये कब मनाया जाता है? 23 सितंबर को। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 91 में कहा जाता है कि which of the female lifter had recently, माफ कीजिएगा, has recently become the first women to win a silver medal at 2020 Olympic Tokyo Olympic game by lifting to 202 kg in the 49 kg kilogram category. Which player has won the gold medal in Tokyo Olympic 2020? अब इसमें आप देखकर बताइए, दोनों चीजें पूछी गई हैं, मतलब नाम आपको बताने। तो क्वेश्चन नंबर 91 का करेक्ट आंसर क्या होगा? सी वाला हो जाएगा, मीराबाई चानू इसमें नाम होगा और साथ में दूसरा नाम किसका होगा देखकर बताइए। यहाँ पे जिनहुई होऊ का नाम हो सकता है। तो क्वेश्चन नंबर सी वाला जो ऑप्शन है, क्वेश्चन नंबर 91 का जो सी वाला ऑप्शन है वो सही होगा। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं 92 को। इसमें कहा जा रहा है कि किस भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान ने ड्रोन के लिए साइबर सुरक्षा समाधान खोजने के लिए पहला प्रौद्योगिकी नवाचार केंद्र लॉन्च किया है। तो 92 का राइट आंसर क्या होगा इसमें से? डी वाला हो जाएगा, ये कानपुर का आईआईटी है, यहाँ आपने देखा। इसके बाद 93 को देखते हैं। 93 में कहा गया कि which union minister has recently flagged off the Indian Army's skilling expedition name Armex 2021, मतलब 21 का मतलब यहाँ पे साल से ही, संस्करण से ही है, organise in Himalayan mountain ranges. तो ये कौन से मिनिस्टर हैं आप देखकर बताइए इसमें से। क्वेश्चन नंबर 93 का करेक्ट आंसर क्या होगा? सी वाला होगा, राजनाथ सिंह जी के द्वारा इसको लॉन्च किया गया है। इसके बाद 94 को देखते हैं। इसमें कहा गया कि नीदरलैंड के किस शहर में दुनिया का पहला three D printed steel bridge जनता के लिए खोल दिया गया है और इस पुल की लंबाई कितनी बड़ी है, मतलब कितनी है ये बताना है। तो 94 का करेक्ट आंसर क्या होगा? बी वाला हो जाएगा, एम्स्टर्डम में खोला गया है और ये 40 फीट की लंबाई वाला है।
95 को देखते हैं। इंडिया हैज़ स्कोर्ड, अब यहाँ पे प्रतिशत आपको बताना है कि in the 2021 UN global survey on digital and sustainable trade facilitation और इंडिया स्कोर वाज, अब कितना स्कोर परसेंट में था 2019 में, मतलब 2019 का जो संस्करण था उतने उसमें कितने परसेंट भारत को मिला था, ये दोनों चीज़ें देखनी। और 95 का करेक्ट आंसर क्या होगा? ए वाला हो जाएगा नब्बे दशमलव तीन दो फीसदी और अठहत्तर दशमलव चार नौ फीसदी। इसके बाद 96 को देखते हैं। यहाँ पर कहा गया कि world mosquito day has recently been celebrated on 20 August और what is the theme of world mosquito day 2021, यहाँ थीम आपको बतानी है। तो 96 का करेक्ट आंसर क्या होगा? ये 20 अगस्त को मनाया गया था और इस बार का थीम क्या था? जीरो मलेरिया लक्ष्य तक पहुंचना, ये वाला, तो इसमें बी वाले ऑप्शन को चुनेंगे, ठीक है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं। 97 में कहा गया कि which state has recently become the first Indian state to provide smart health card, ये आपको देखना है। और साथ में ये भी दिया हुआ है कि पी आर श्रीजेश को किस राज्य में साहसिक पर्यटन के ब्रांड एम्बेसडर के तौर पे अपॉइंट किया गया है। अब इसमें दो चीज़ें आपसे पूछी जा रही हैं। इसका बी वाला ऑप्शन सही होगा, ओडिशा और इसके साथ साथ केरल, ठीक है। तो ओडिशा और केरल वाला ऑप्शन इसमें कहाँ पर दिया हुआ है? बी वाले ऑप्शन में दिया है। इसके बाद 98 को देखते हैं। 98 में कहा गया कि किन दो देशों की नौसेनाओं के बीच में रक्षा संबंधों को मजबूत करने के लिए दक्षिण चीन सागर में एक द्विपक्षीय समुद्री अभ्यास किया जा रहा है। ये कौन सी दो देश की सीमाएं हैं, सेनाएं हैं? तो इसमें आप देखें कि भारत और वियतनाम की जो नेवी है उसके बीच में ये सैन्य अभ्यास हुआ था, तो इसका डी वाला ऑप्शन परफेक्ट होता है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइनटीन को, नाइन्टी नाइन को देखते हैं। इसमें कहा गया कि direct selling F M G C, माफ कीजिएगा, F M C G firm Amway India, इसने एमवे और उत्पादों की न्यूट्रीलाइट रेंज के लिए ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया है, उस व्यक्ति का नाम आपको बताना है। और हाल ही में किस अभिनेत्री को मामी फिल्म फेस्टिवल का अध्यक्ष नॉमिनेट किया गया है। अब इसमें आप देखकर बताएं तो क्वेश्चन नंबर 99 का जो करेक्ट आंसर है वो इसमें से बी वाला हो जाएगा, मतलब मीराबाई चानू और प्रियंका चोपड़ा जोनस। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 100 को, इसमें लास्ट क्वेश्चन है जीएस वाले पोर्शन का। कहा जा रहा है कि select the incorrect option as per the list of 50 most polluted city in the world prepared by the British company, और इस कंपनी का नाम क्या है? हाउस फ्रेश। तो अब इसमें आप देखकर बताएं, इस सूची में फरीदाबाद को दूसरा सबसे प्रदूषित शहर घोषित किया गया है और चीनी शहर होतान को सबसे प्रदूषित शहर का नाम दिया गया है। ऑस्ट्रेलिया के जूटबरी को सबसे साफ हवा वाले शहर का नाम दिया गया है, मतलब उसमें टॉप पर रखा गया है। तो 100 का जो लास्ट क्वेश्चन का यहाँ पे आंसर है वो क्या होगा इसमें से देख लीजिए। देखिए इसका ए हो जाएगा, ठीक है। इस सूची में यहाँ पर हमें गलत विकल्प का चयन करना था तो ए वाला हो जाएगा, क्योंकि अगर देखा जाए तो ब्रिटिश कंपनी हाउस फ्रेश ने इस पूरी लिस्ट को तैयार किया था और उत्तर प्रदेश का जो गाजियाबाद है उसको 2020 में दुनिया के 50 सबसे जो प्रदूषित शहर है उसमें सबसे दूसरा सबसे प्रदूषित शहर घोषित किया गया था, ठीक है। और ऑस्ट्रेलिया में जूटबरी, जूटबरी जो था इसे स्वच्छ हवा वाले शहरों की सूची में शीर्ष स्थान दिया गया था। तो ये चीज़ है।
मतलब बाकी सभी जानकारियाँ सही हैं तो उनको भी देख लीजिएगा, लेकिन ये वाला गलत है, यहाँ फरीदाबाद नहीं, गाजियाबाद होगा। इसके बाद चलते हैं अगले वाले सेक्शन की ओर, जो कि है अंग्रेजी वाला सेक्शन। इसमें आपको ग्रामेटिकल एरर खोजनी होती है। तो with food granaries overflowing the government is looking to liquidate his grain stock to prevent damage. ठीक है, मतलब जो सरकार के पास गल्ला है वो भंडार से अधिक हो गया है और उसको फिर सरकार जो है वो लिक्विडेट करने की योजना बना रही है। तो अब इसमें ये जो सेंटेंस है इसमें एरर कहाँ पे है, देख लीजिए और बताइए। यहाँ पे टू प्रिवेंट डैमेज में एरर है या फिर लिक्विडेट हिज ग्रेन स्टॉक में एरर है, कहाँ पे है? क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का जो राइट आंसर है वो इसमें से कौन सा हो जाएगा, बी वाला हो जाएगा। यहाँ पे है to liquidate his grain stock, यहाँ पे गड़बड़ है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। इसमें कहा गया कि after two month the phone signal were back at the valley. अब इसमें आप देखकर बताएं कहाँ पर गड़बड़ है। तो क्वेश्चन नंबर सेकंड का करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, द फोन सिग्नल्स। ये जो पार्ट है ना सेंटेंस का, इसमें मिस्टेक है। Question number third, the letter was posting yesterday by my brother. अब इसमें कौन से पार्ट में दिक्कत है? तो क्वेश्चन नंबर थर्ड का करेक्ट आंसर क्या होगा, सी वाला हो जाएगा, वाज पोस्टिंग यस्टरडे। ठीक है, इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर को देखते हैं। Sourav Ganguly have emerged as a new president of BCCI after night long discussion. ये पूरा सेंटेंस है। अब इसमें कौन से पार्ट में मिस्टेक है ये आपको देखना है। तो इसका ए वाला ऑप्शन हो जाएगा, सौरभ गांगुली हैव इमर्ज, ये जो लिखा हुआ है ना इसी में दिक्कत है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फिफ्थ से लेकर नाइन्थ तक हमें करना ये है कि करेक्ट अल्टरनेटिव खोजकर इसमें भरना है, मतलब सेंटेंस में अंडरलाइन पार्ट के जगह पे कुछ सुधार करने हैं। तो इसमें आप देखें, hardly he he had enter the station when the train whistles whistled, इसमें दिया हुआ है। अब इसमें आप देखें कि हार्डली ही हैड इंटर्ड जो लिखा है उसके नीचे अंडरलाइन है, उसकी जगह हम क्या लिख सकते हैं? तो फिफ्थ वाले की जगह हम लिख सकते हैं बी वाला ऑप्शन इसमें भर दीजिए, हार्डली हैड ही इंटर, थोड़ा सा आगे पीछे करना पड़ेगा। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स जो कि इधर ऊपर दिया हुआ है। इसमें कहा जा रहा है कि the study found that men who were married lived longer than those who were not, मतलब जो विवाहित पुरुष होते हैं वो ज़्यादा जीते हैं जो अविवाहित होते हैं उनकी तुलना में। ये कोई स्टडी नहीं है, खैर। तो अब इसमें अब नीचे जो अंडरलाइन किया है उसके लिए आपको करेक्ट अल्टरनेटिव खोजना है, मतलब सब्सटीट्यूट करना है। तो those who वर, इसके इसके लिए क्या भरा जा सकता है? तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का जो करेक्ट आंसर है वो सी हो जाएगा, मतलब इसमें कोई भी सब्सटीट्यूशन की आवश्यकता नहीं है, सेंटेंस जो है ये सही है। इसके बाद सेवन नंबर के क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन में कहा गया कि we found out that our competitors were selling a similar product on the much higher price. अब यहाँ पे on a much higher price जो है उसके नीचे है अंडरलाइन, क्या उसकी जगह पे लिखा जा सकता है या कोई सब्सटीट्यूशन चाहिए ही नहीं? तो सेवेंथ वाला जो क्वेश्चन आप देख रहे हैं इसमें डी हो जाएगा, at a much higher price, यहाँ पे at a much higher price जो है वो लिखा जाएगा। इसके बाद आठवें नंबर के क्वेश्चन को देखिए, Rashi had not eaten everything from yesterday. अब यहाँ पर एवरीथिंग फ्रॉम जो लिखा हुआ है उसके नीचे अंडरलाइन है, क्या लिखेंगे उसकी जगह पे? तो क्वेश्चन नंबर एट का जो राइट आंसर है वो ए हो जाएगा, एनीथिंग सिंस, ठीक है, एनीथिंग सिंस इस प्रकार से लिखा जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइन में देखिए, the new traffic signal is not clear visible from the distance, from a distance, ठीक है, ये सेंटेंस है। अब इज नॉट क्लियर जो है उसके नीचे है अंडरलाइन, क्या वहाँ पे लिखेंगे, मतलब कोई इंप्रूवमेंट चाहिए या नहीं चाहिए? तो नाइन्थ वाला जो क्वेश्चन है इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, मतलब आर नॉट क्लियरली यहाँ लिखा होना चाहिए था, जो कि नहीं लिखा है, तो बी वाले ऑप्शन को चुन लेते हैं। अब इसके बाद दसवें से लेकर चौदहवें तक इसमें एक्टिव पैसिव वॉइस का कन्वर्जन है, इसे देख लीजिएगा। तो इसमें टेंथ नंबर का जो क्वेश्चन इसमें दिया हुआ है, the merchant bought many gifts for his family from India. अब इसमें इसकी जगह पे क्या इसका कन्वर्जन हो सकता है? देखिए टेंथ वाला जो है ना इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, ए वाला हो जाएगा, many gifts were bought by the merchant for his family from India. इसके बाद इलेवेंथ नंबर के क्वेश्चन को देखिए, the new new gardener looks after the plants well. अब इसमें इसकी जगह कन्वर्ट करके कैसे लिखा जा सकता है, तो इसके कन्वर्जन को हम लोग लिख सकते हैं कुछ इस प्रकार से कि the plants are looked after well by the new gardener, यानी जो सी वाला ऑप्शन है वो परफेक्ट है। इसके बाद ट्वेल्थ क्वेश्चन को देखते हैं, the mechanic repaired my car quite satisfactory satisfactorily. अब इसमें आप देखिए कि जो सेंटेंस है उसको कैसे बदला जा सकता है। तो ट्वेल्थ वाला जो क्वेश्चन है इसके, uh, इसके लिए हम लिख सकते हैं कि my car was repaired by repaired quietly, माफ कीजिएगा यहाँ पर आप देखें, my car was repaired quite satisfactorily by the mechanic, इस प्रकार से लिख सकते हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टीन को देखते हैं। इसमें कहा जा रहा है कि how much monthly rent did you pay for the house. अब इसे कैसे कन्वर्ट करिएगा, तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का जो राइट आंसर है वो इसमें सी हो जाएगा, how much monthly rent was being paid for the house. इसके बाद फोर्टीन नंबर के क्वेश्चन को देखिए, have you, have you pay, paid your outstanding, माफ कीजिएगा यहाँ देखिए, have you paid your outstanding bills, ये क्वेश्चन है। अब इसे कन्वर्ट करना है आपको, तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का राइट आंसर क्या होगा, ए वाला हो जाएगा, have you outstanding bills been paid, इस प्रकार से इसे पूछा जा सकता है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन से लेकर एटीन तक हमें क्या करना है, डायरेक्ट इनडायरेक्ट स्पीच वाला कन्वर्जन है, तो आइए इसे करते हैं। देखिए इसमें क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन जो है वो यहाँ दिया है। इसमें कहा जा रहा है कि the interviewer ask Ashok why did you leave the job last month, ये क्वेश्चन पूछा गया उससे। अब इसे इनडायरेक्टली हमें कन्वर्ट करना है, तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का जो इनडायरेक्ट स्पीच होगा वो क्या होगा, the interviewer ask Ashok why he had left the job the previous month, ठीक है, तो इसमें जो सी वाला ऑप्शन है वो परफेक्ट है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन को देखते हैं। Uma ask me how is your brother, ये क्वेश्चन पूछा गया। अब इसे इनडायरेक्टली हमें बदलना है, तो इसमें जो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का करेक्ट आंसर है वो सी होना चाहिए, मतलब Uma ask me how my brother was. इसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, याद रखिएगा कि इसमें क्वेश्चन मार्क नहीं लगेगा तब।
सेवनटीन नंबर के क्वेश्चन में देखिए, इसमें कहा गया कि the doctor told his patient continue the same course of medicine for a next for the next week. इस प्रकार से है, मतलब डॉक्टर ने अपने पेशेंट से कहा, अब ये सीधे सीधे पूछा गया है, लेकिन इसके बाद अब इसे इनडायरेक्ट रूप में कन्वर्ट करेंगे तो कैसा दिखाई देगा। सेवनटीन नंबर का क्वेश्चन डी वाला ऑप्शन इसका चुन लेते हैं, the doctor told his patient to continue the same course of medicine for the following week. यहाँ कुछ अलग ढंग से इसका कन्वर्जन। इसके बाद क्वेश्चन नंबर एटीन को देखते हैं। एटीन वाले में कहा गया कि Hemant said to the hotel receptionist, यहाँ आप देखें, please tell Bharat I will come to see him tomorrow at ten A M. इस प्रकार से। अब ये एक डायरेक्ट स्पीच का सेंटेंस है, इसे इनडायरेक्टली कन्वर्ट करना है तो कैसे कन्वर्ट करेंगे? इसे हम कन्वर्ट कर सकते हैं कि Hemant requested the hotel receptionist to inform Bharat that he would come to see him the next day at ten A M. ये वाला जो इसमें कन्वर्जन है ये परफेक्ट है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं। यहाँ पे 19 से लेकर 23 तक हमें फिलिंग द ब्लैंक वाला जो काम है उसे कंप्लीट करना है। तो आई के बाद एक बड़ा सा खाली स्थान है और लिखा हुआ है कि him to use my bike to go to the office. यहाँ पे ग्रांटेड होगा, अलाउड होगा या एडमोनिस्ड होगा, क्या होगा इसमें से? तो क्वेश्चन नंबर नाइन नाइनटीन जो आप देख रहे हैं इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? बी वाला हो जाएगा अलाउड, यानी अनुमति दी। इसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी को देखते हैं, इसका बी वाला सही था। बीसवें प्रश्न में कहा गया कि the accident occurred in the, इसके बाद एक ब्लैंक स्पेस है, वे लिखा जाएगा, मिडिल लिखा जाएगा, साइड लिखा जाएगा, पाथ लिखा जाएगा, क्या लिखेंगे? तो ट्वेंटी वाला जो क्वेश्चन आप देख रहे हैं इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, मिडिल, ठीक है, यहाँ पे मिडिल भरा जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन में कहा गया कि this is one of the remarkable causes I have handled. अब यहाँ पे बीच में क्या भरेंगे? तो मोर भरा जाएगा या मोस्ट भरा जाएगा, मच मोर भरेंगे, मच भरेंगे। ट्वेंटी फर्स्ट, ट्वेंटी फर्स्ट का बी हो जाएगा, मोस्ट भर सकते हैं। इसके बाद अब देखिए ट्वेंटी टू में आगे ही खाली जगह है, यहाँ पे कहा गया कि rivers have water throughout the year. यहाँ पे एपीथर्मल होगा, पेरी पेरिनियल होगा या फिर कौन सा होगा? तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू का राइट आंसर होगा बी वाला, ठीक है, इसमें बी वाले ऑप्शन को चुन लेंगे। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री में कहा गया कि आवर सैलरीज, अब इसके बाद यहाँ पे have, are, has या इज क्या भरा जाएगा, इंक्रीज ओवर द ईयर. तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री का करेक्ट आंसर क्या होगा? आर यहाँ पे भरा जाएगा, मतलब our salaries are increased over the years. इसके बाद अब 24 से लेकर 29 तक हमें जो ऑल्टरनेटिव है यहाँ पे बेस्ट एक्सप्रेशन देने वाला उसी सेम वर्ड का, मतलब समानार्थी, वो खोजना है। तो ऑर्थोडॉक्स की जगह हम उसका समानार्थी क्या लिख सकते हैं? क्वेश्चन नंबर 24 और इसका सी वाला हो जाएगा ट्रेडिशनल, पर जो परंपरावादी या पारंपरिक होता है। 25 में क्वेस्ट लिखा हुआ है, तो क्वेस्ट की जगह पे क्या लिखा जा सकता है, समानार्थ वाला। 25 का राइट आंसर ए हो जाएगा, सर्च लिख सकते हैं। मिडिल मेडल जो लिखा हुआ है इसकी जगह पे क्या लिख सकते हैं, मतलब समान अर्थ यहाँ ढूंढना है एक तरह से पर्यायवाची। तो 26 का करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। यहाँ पे इंटरफियर लिख सकते हैं। आइडियोलॉजी की जगह पे क्या लिख सकते हैं, बिलीफ लिख सकते हैं कि रिकॉग्निशन लिख सकते हैं, क्या लिखा जा सकता है। तो 27 का बी हो जाएगा, बिलीफ लिख सकते हैं। एनोमलस लिखा हुआ है, अब इसकी जगह पे क्या लिखा जा सकता है, तो इसकी जगह पे पेक्युलियर लिखा जा सकता है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, यहाँ फ्लीटिंग लिखा हुआ है, फ्लीटिंग की जगह पे क्या भर सकते हैं समानार्थी, तो 29 का बी वाला हो जाएगा, मतलब यहाँ पे मोमेंट्री लिखा जा सकता है। अब यहाँ पे 30 से लेकर 33 तक हमें अपोजिट तलाशना है, तो यहाँ लिखा हुआ है कैप्टिविटी, कैप्टिविटी की जगह पे इसका उल्टा क्या लिखा जा सकता है, तो इसका उल्टा हो जाएगा लिबर्टी, ठीक है, मतलब गुलामी और आज़ादी। इसके बाद देखें आप अप्रूव लिखा हुआ है, अप्रूव की जगह उल्टा क्या हो सकता है इसका, थर्टी फर्स्ट, तो इसका बी हो जाएगा रिजेक्ट, ठीक है, अप्रूवल दिया या रिजेक्शन दिया। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू में प्रोग्रेस लिखा हुआ है, तो इसकी जगह एडवांसमेंट लिख सकते हैं, ग्रोथ लिख सकते हैं, बेटरमेंट लिख सकते हैं, डिक्लाइन लिख सकते हैं। देखिए थर्टी टू का राइट आंसर डी हो जाएगा, डिक्लाइन लिख सकते हैं। क्रूक्ड की जगह पे क्या लिखा जा सकता है उल्टे के तौर पे, तो थर्टी थ्री का करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, स्ट्रेट। अब देखिए थर्टी फोर से लेकर फोर्टी तक हमें आइटम फ्रेज, माफ कीजिएगा वन वर्ड सब्सटीट्यूशन वाला देखना है, मतलब यहाँ सेंटेंस दिया है उसके लिए एक जो अप्रोप्रिएट वर्ड है वो तलाशना है। तो one who makes and sell sweet and pastries, उसको क्या कहा जाता है, ग्रोसर बोला जाता है या फिर क्या बोलते हैं, तो होता है वो हलवाई ही, लेकिन इस तरह का काम कर रहा है। तो थर्टी फोर का करेक्ट आंसर क्या होगा, बी वाला हो जाएगा, उसे कन्फेक्शनर कहा जाता है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव में कहा गया कि the art of cleaning and preserving animal skin, उसको क्या कहा जाता है, उसे एंटोमोलॉजी कहा जाता है, एटमोलॉजी कहा जाता है, टैक्सोनॉमी कहा जाता है, डर्मेटोलॉजी कहा जाता है या टैक्सीडर्मी कहा जाता है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव का राइट आंसर डी हो जाएगा, टैक्सीडर्मी कहा जाता है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स में कहा गया कि a person who is skilled at writing beautifully, तो उसको क्या कहेंगे, कैलीग्राफर कहेंगे, ठीक है, कैलीग्राफी में सुंदर लिखावट को बल दिया जाता है। इसके बाद थर्टी सेवन में कहा गया कि the statistical study of population, उसको क्या बोलेंगे, डेमोग्राफी बोलेंगे, सोशियोलॉजी बोलेंगे, क्या बोलेंगे, तो डेमोग्राफी ही बोलेंगे, डेमोग्राफिकल डिविडेंड आपने पढ़ा होगा। इसके बाद थर्टी एट को देखते हैं, place for collection of dried plant specimen, उसको क्या बोलते हैं, तो उसे हर्बेरियम बोलते हैं। आपने छोटी कक्षाओं में फाइल बनाई होगी तो उसमें पीछे हर्बेरियम में चना मटर गेहूं चिपकाया होगा। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, थर्टी नाइन में कहा गया कि a group of stars found closer to close together, तो ये क्या होता है, मतलब इसको क्या बोला जाता है। अब इसमें थर्टी नाइन वाले का करेक्ट आंसर क्या होगा, डी वाला हो जाएगा, उसे कॉन्स्टेलेशन बोला जाता है, ठीक है, यहाँ एक शब्द में कॉन्स्टेलेशन बोला जाता है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, forty, a person और thing that has the same name as another, मतलब यहाँ पे दोनों का समान नाम है, तो ये क्या होगा, फिर फोर्टी वाले का करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, नेम शेक। इसके बाद फोर्टी वन से लेकर फोर्टी सिक्स तक यहाँ आइटम फ्रेज वाला जो सीक्वेंस है वो चलेगा, उसके बाद स्पेलिंग मिस्टेक वाले कुछ क्वेश्चन है, तो पहले इसे देखते हैं। माई आंट हु ओल्डर, माफ कीजिएगा, my aunt who orders everyone around is a pain in the neck. अब यहाँ पर is a pain in the neck, a pain in the neck वाला जो पार्ट है ना सेंटेंस का, उसको बोल्ड किया हुआ है, मतलब वही आपका आइटम है। उसका मतलब क्या होगा, इरिटेटिंग होगा या शॉर्ट टेम्पर्ड होगा, क्या होगा इसमें से। तो फोर्टी वन का राइट आंसर ए हो जाएगा, इरिटेटिंग, ठीक है, इरिटेटिंग। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू को देखते हैं, इसमें कहा गया कि please come to the point, do not beat around the bush. अब इसमें beat around the around the bush जो लिखा हुआ है उसमें uh, उसका अर्थ क्या होगा, तो फोर्टी टू का राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए वाला, अवॉइड द टॉपिक.
मेक नो हेडवे, अब यहाँ सीधा सीधा आपको आइटम देकर पूछा जा रहा है अर्थ, तो 43 का राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी वाला हो जाएगा, मतलब अनेबल टू प्रोग्रेस अहेड, ठीक है, बी वाले ऑप्शन को चुना। इसके बाद 44 को देखते हैं, इसमें कहा गया कि make short work of something, इसकी जगह पे क्या लिख सकते हैं, तो 44 का राइट आंसर क्या होगा, बी वाला हो जाएगा, डिस्पोज ऑफ क्विकली, ठीक है, ये वाला। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 45 को देखते हैं, और 45 वाले में कहा गया कि इन अ नटशेल, ये तो पिछले वाले में भी हमने देखा था, इसका अर्थ क्या होगा जल्दी बताइए। तो देखिए इसका डी हो जाएगा, एक्सप्रेस वेरी ब्रीफली। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, बी एन ओपन बुक, ये क्या है, एक तरह का आइटम है, इसका अर्थ क्या होगा, तो क्वेश्चन नंबर 46 का ए हो जाएगा, one about whom it is easy to know everything. इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 47 से अब करेक्शन स्पेलिंग मिस्टेक जो है उसको करेक्ट करने की बात है। तो अब यहाँ पर जो स्पेलिंग है उसमें से करेक्ट वर्ड आपको तलाशना है और 47 का राइट आंसर ए हो जाएगा। कन्वीनियंस जो लिखा है वो सही लिखा है, उसी को चुन लेते हैं। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, यहाँ करेक्ट वर्ड फिर से देखना है, देखिए कौन सा है, और इसका जो 48 है इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, एक्सेलरेट। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 49 में कहा गया, अब इसमें करेक्ट आपको इसमें भी देखना है, मतलब एक ही सही है कोई सा, तो देखिए 49 का डी हो जाएगा, ये ऑब्स्टिकल जो लिखा हुआ है ना ये वाला सही है। इसके बाद लास्ट क्वेश्चन को देखते हैं अंग्रेजी के, इसमें आपको करेक्ट वर्ड खोजना है। तो फिलॉसफी को कैसे लिखा जाएगा, और फिलॉसफी को लिखने का तरीका ये आप भी जानते हैं, ऊपर वाला है, ए वाला ऑप्शन इसका सही होगा। इसके बाद अब कंप्यूटर सेक्शन में चलते हैं। भारत का पहला कंप्यूटर कहाँ पर स्टैब्लिश किया गया था, तो भारत का पहला कंप्यूटर जो है वो स्टैब्लिश किया गया था भारतीय सांख्यिकी संस्थान कलकत्ता में, पहली बार, ठीक है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेकंड में कहा गया कि इंटीग्रेटेड सर्किट चिप्स जो है वो यूज की जाती है कंप्यूटर में, usually made from the following, वो किससे बनी होती है, तो सिलिकॉन से बनी होती है, चिप्स जो है वो सिलिकॉन से ही बनती है। अब यहाँ पर कौन सा सही है, तो फुल फॉर्म दे रखा है, जैसे जी यू आई का मतलब होता है ग्राफिकल यूजर इंटरफेस, वीडियो का मतलब होता है विजुअल डिस्प्ले यूनिट, और ए एल यू का मतलब होता है ऑल लॉजिकल यूनिट, ठीक। अब इसमें आप देखिए कि कौन सा सही है, तो थर्ड वाले का क्या होगा, ए वाला होगा, यानी पहला दूसरा सही है, लेकिन तीसरा वाला क्यों गलत है, अर्थमेटिकल लॉजिकल यूनिट होता है ना ए एल यू का, तो ये गलत है, मतलब पहला दूसरा सही है, तो ए वाले को चुना। इसके बाद फोर्थ नंबर के क्वेश्चन को देखते हैं। रैम का जो यूज है, RAM is use as less memory because it, अब ये क्यों ऐसा होता है इसके साथ, तो ये अनस्टेबल होता है या फिर बहुत ज़्यादा प्रीशियस होता है, या इसका पोटेंशियल लो होता है, या प्रोग्रामिंग की वजह से होता है। तो फोर्थ वाला जो है इसका करेक्ट आंसर ए हो जाएगा, अनस्टेबल होता है, अस्थिर होता है इसलिए। इसके बाद क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट को देखते हैं, यानी फिफ्थ वाला, in order to convert, convert raw input into useful information the following basic procedure is follow by all computer system. तो कौन सा इसमें से प्रोसीडर यूज किया जाता है जरा देखिए। फिफ्थ वाला जो है इसका करेक्ट आंसर ए हो जाएगा, input store process output control, ये वाला जो सीक्वेंस है इसको यूज किया जाता है। इसके बाद सिक्स नंबर के क्वेश्चन को देखते हैं, which of the following is used as an input device, printer, monitor, webcam, switch, ये हम लोग पिछले टेस्ट में भी हल कर चुके हैं। इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, सी हो जाएगा, वेब कैम।
इसके बाद सेवेंथ नंबर के क्वेश्चन को देखते हैं which of the most commonly use pointing input device अब इसमें आप देखें तो सेवेंथ वाला जो क्वेश्चन है इसका करेक्ट आंसर डी हो जाएगा माउस ठीक है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं एट्थ क्वेश्चन में कहा गया कि कौन सा मुद्रक एक से अधिक संप्रतिक या एक साथ मुद्रित नहीं कर सकता है मतलब एक एक से अधिक जो प्रतियाँ हैं वो एक साथ मुद्रित नहीं कर सकता है। तो ये कौन सा प्रिंटर है, ये आपसे पूछा जा रहा है, प्रिंटर की वेराइटी। देखिए एट्थ नंबर का जो क्वेश्चन है इसका सी हो जाएगा, डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर जो होता है वो एक से ज़्यादा एक बार में नहीं कर सकता है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइन में कहा गया कि कौन सा हार्डवेयर का उदाहरण नहीं है। अब इसमें आप देखें तो इसका डी हो जाएगा, ऑपरेटिंग सिस्टम ये हार्डवेयर का उदाहरण नहीं है तो सॉफ्टवेयर का सबसे अभिन्न हिस्सा है। क्वेश्चन नंबर टेन में देखते हैं, यहाँ पर कहा गया कि मेगा हर्टज या एम एच जेड जो है इसका मतलब क्या है। तो अब यहाँ पर इसका मतलब देखिए क्या हो सकता है। ये आवृत्ति होती है, हर्टज में आवृत्ति को नापते हैं फ्रीक्वेंसी को, तो इसमें से क्या होगा। क्वेश्चन नंबर टेन का राइट आंसर इसमें से डी हो जाएगा, मिलियन साइकिल्स पर सेकेंड, ठीक है, मतलब मिलियन चक्कर एक सेकेंड में। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं question number eleven, which of the following company had recently announced the launch of India's first personal computer with one terabyte hard drive capacity. Hard drive की कैपेसिटी कितनी, एक टेराबाइट। तो ऐसा कंप्यूटर कौन सी कंपनी लॉन्च करेगी। अब इसमें आप देखें तो इलेवेंथ क्वेश्चन जो है इसका करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए, फिर सी वाला होना चाहिए, एच सी एल इन्फोसिस जो है उसके द्वारा ये लॉन्च किया जाएगा। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व को, इसमें कहा जा रहा है कि which of the following is known as a part of memory. तो ये सेक्टर है, ऑफसेट है, क्या होगा इसमें से। तो ट्वेल्थ वाला जो क्वेश्चन आप देख रहे हैं इसका करेक्ट आंसर डी हो जाएगा, फ्रेम कहा जाता है। इसके बाद आप देखें विंडोज टेन में निम्नलिखित में से कौन सा कंट्रोल पैनल आइटम उपयोगकर्ताओं को कंप्यूटर पर पहले से इंस्टॉल किए गए प्रोग्राम को अनइंस्टॉल करने की अनुमति देता है। अब ये क्या चीज़ है, तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का राइट आंसर क्या होना चाहिए फिर, इसमें आप देख लीजिए सी वाला हो जाएगा, मतलब प्रोग्राम। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। फोर्टीन वाले में कहा गया कि निम्नलिखित में से किस संचालक यानी ऑपरेटर का इस्तेमाल करके ऑपरेंट के मान यानी वैल्यू की तुलना वैल्यू की तुलना करने के लिए किया जाता है। मतलब कहने का तात्पर्य है ना कि संचालक का उपयोग करके following operator is use to compare the value of operand. ये क्या चीज़ है, लॉजिकल ऑपरेटर है या रिलेशनल ऑपरेटर है, क्या होगा इसमें से। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का राइट आंसर इसमें से बी वाला हो जाएगा, रिलेशनल। इसके बाद यहाँ आप देखिए कंप्यूटर प्रोग्राम के बारे में दिया हुआ है कि क्या चीज़ सही है। तो फिफ्टीन वाला जो है ना इसका करेक्ट आंसर ए हो जाएगा, does all thinking for the computer, ठीक है, यही इसका काम होता है, ए वाले ऑप्शन को चुनते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन को देखिए, basic is which of the following language, ये किस प्रकार की लैंग्वेज है आप देखें तो सिक्सटीन का करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए फिर, ए वाला होना चाहिए, ये प्रोसीजरल लैंग्वेज है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में कहा गया कि कौन सी कंप्यूटर भाषा सबसे पहले डेवलप की गई थी और इसका जो राइट आंसर है वो सी हो जाएगा, मतलब फोर्ट्रान को सबसे पहले विकसित किया गया था। अब यहाँ पर कुछ डिजिट जो है इसका उपयोग बाइनरी संख्या प्रणाली में होता है, तो जीरो और एक का होता है तो सिंपल है, बी वाले ऑप्शन को चुनेंगे। इसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइनटीन में कहा गया है कि बीसीडी का फुल फॉर्म क्या होता है, जरा बताइए। तो इसका देखिए फुल फॉर्म क्या होता है, बाइनरी कोडेड डेसिमल, ठीक है, तो ये ए वाला ऑप्शन इसमें से चुन लेते हैं। इसके बाद ट्वेंटी वाले को देखते हैं, motherboard is known by the following following names. अब इसमें इसे किसी अन्य नाम से जाना जाता है, तो कौन सा, अब इसमें आप देखें ट्वेंटी वाले का करेक्ट आंसर क्या होगा? सी वाला हो जाएगा, उसे मेन बोर्ड भी कहा जाता है, सिस्टम बोर्ड भी कहा जाता है। इसके बाद हिंदी वाला सेगमेंट स्टार्ट होता है तो कनिष्ठिका और मध्यमा उंगली जो है उसके बीच की उंगली को क्या कहा जाता है? तो बीच की उंगली अनामिका होती है, अनामिका को लिखने का तरीका क्या होता है? ये वाला है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, उसको का, कानी की नानी भी कहा जाता है क्योंकि कनिष्ठिका को कानी बोलते हैं और वो उससे थोड़ी बड़ी होती है तो कानी की नानी है। और उसके बाद सेकंड वाले को देखते हैं, जिसे किसी से लगाव ना हो तो वो क्या होता है? निर्लिप्त होता है, मतलब किसी में वो लिप्त नहीं है। इसके बाद आगे चलते हैं, अलगाववादी नहीं होगा भाई। पुलिंग कौन सा है? मकान होता है, सड़क होती है, वस्तु होती है, माला गूथी जाती है, तो भाई मकान होता है, ये पुलिंग है। इसके बाद विकारी शब्द क्या होता है? मतलब इसमें से कौन सा विकारी है? इधर उधर वहां हाथी, कौन सा विकारी है बताइए। तो फोर्थ वाला जो आप देख रहे हैं ना, इसका करेक्ट आंसर इसमें से डी हो जाएगा, हाथी। अब यहाँ ये पूछना चाहिए था कि विकारी शब्द कौन सा नहीं है, ठीक है। तो विकारी शब्द इसमें से हाथी नहीं है, बाकी जो शब्द है वो विकारी है, यानी विशेषण के तौर पर यूज किए जा सकते हैं। तो इसमें जो नहीं है वो आपको बताना था, तब आपका जो उत्तर है वो डी होगा। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं। पांचवें में कहा गया कि कठिन शब्द को स्पष्ट करने के लिए किस विराम चिन्ह का इस्तेमाल किया जाता है। फिफ्थ वाले क्वेश्चन को जरा देखिए। अब देखिए इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, कोष्ठक का इस्तेमाल किया जाता है। इसके बाद आप देखें वह श्रेष्ठ उपासक है, इसमें विशेष क्या है? तो विशेष कौन होता है? जो विशेषण जिसकी विशेषता का वर्णन कोई विशेषण कर रहा हो। तो श्रेष्ठ शब्द जो है यहाँ देखें, वह श्रेष्ठ उपासक, ये तीनों दे दिया है, है भी दे दिया है। श्रेष्ठ शब्द जो है वो उपासक की विशेषता बता रहा है और साथ में ऊपर एकदम शुरुआत में वह भी दिया है, तो जरा इसमें देखकर बताएं। और ये जो छठवां क्वेश्चन है इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? सी वाला हो जाएगा, उपासक। यहाँ श्रेष्ठ शब्द जो है वो विशेषण बन गया है, ठीक है, और उपासक जो है वो विशेष्य बन गया है, तो उपासक यहाँ पे विशेष्य हो जाएगा। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, यहाँ पाद बिंदु चिन्ह जो है इसका प्रतीक क्या होगा बताइए इसमें। तो क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का करेक्ट आंसर, माफ कीजिएगा, क्वेश्चन नंबर सेवन का जो करेक्ट आंसर है वो इसमें सी हो जाएगा। यहाँ ना ये देखिए, ये थोड़ा सा अलग ढंग का है, ये इस प्रकार से है ना, तो इसका इस प्रकार से हो जाएगा। मतलब ये जो सिंबल है ना, ये डिवीजन का सिंबल हो गया, तो डिवीजन का सिंबल तो होगा नहीं, यहाँ पाद बिंदु चिन्ह की बात हो रही है, तो इसमें जो क्वामा वाला सिंबल है वही दिखाया जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर एट को देखते हैं, विशेषण के कितने रूप होते हैं। अब मोटे तौर पे रूप देखना है, जो मुख्य वेराइटी होती है सिर्फ उतना ही। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा इसमें बी वाला, तीन होते हैं। हालांकि चार प्रकार होते हैं, लेकिन चौथे प्रकार को इसमें संभवतः शामिल नहीं किया गया है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, नौवें नंबर के क्वेश्चन को। वैसे अगर देखा जाए तो हर विशेषण के बहुत सारे प्रकार हैं। अजात शत्रु में कौन सा समास है? तो जिसका जिसका कोई जन्म से शत्रु ना हो। अब जो नौवां क्वेश्चन है इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? डी वाला हो जाएगा, इसमें से कोई नहीं है। तो जरा बताइएगा, अच्छा अजात शत्रु में है कौन सा समास? इसके बाद आप देखें टेंथ नंबर के क्वेश्चन को, हिंदी गजल के राजकुमार का उपनाम किसको दिया जाता है? तो अब इसमें आप टेंथ नंबर के क्वेश्चन में आराम से गेस कर सकते हैं, दुष्यंत कुमार जी हैं और कौन है। और गजल भी इनकी प्रेम रस से परिपूर्ण नहीं बल्कि वीरता युक्त होती है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन, मेवाती बोली बोली जाती है कहाँ पर? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो इसमें ए हो जाएगा, पूर्वी राजस्थान में बोली जाती है। महाप्राण वर्ण कौन से हैं देखकर बताइए। तो र ल व स दिया है, अब इसमें अगर आप देखें ध्यान से तो करेक्ट आंसर इसका डी हो जाएगा, स। ठीक है, इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, नाजुक का पर्यायवाची इसमें से नहीं है तो निम्नगा।
निम्नगा जो लिखा है ना, ये असल में नदी को कहा जाता है, बाकी सब नाजुक के पर्यायवाची है। उत प्लस हार के योग से क्या बनता है? उद्धार बनता है। अब इसके बाद जनरल इंटेलिजेंसिया वाला जो सेगमेंट है वो स्टार्ट होता है तो दी गई शीट को मोड़ कर एक घन बनाया जाता है। अब अपने पेपर को मत मोड़ दीजिएगा, वहाँ पे डिजिटल होगा हालाँकि, मतलब ऑनलाइन एग्जाम होगा। और इस प्रकार बने घन में संख्याओं का निम्नलिखित में से कौन सा युग्म आपस में विपरीत फलकों पर होगा, आप इसमें आप देखकर बताइए। तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन जो है इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? ए वाला हो जाएगा, दो और तीन यहाँ पर होंगे, ठीक है, दो और तीन के हिसाब से करेंगे। इसके बाद सेकंड क्वेश्चन को देखते हैं, इसमें आकृति का चयन आपको करना है जो कि आकृति श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह को प्रतिस्थापित कर सके। मतलब तीन आकृतियां पहले से ही दी हुई हैं, जो चौथी वाली है उसको आपको इसमें से खोजना है। तो सेकंड क्वेश्चन जो आप देख रहे हैं इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, इस प्रकार से लिखा जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्ड में आपको दिखा हुआ है इसमें कि ब्यूटी को कुछ इस प्रकार से कोडिंग की जा सकती है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर इस पूरे वर्ड को हमें कोड में तब्दील करना है, मतलब कोडिंग इसकी भी करनी है, तो कैसे लिखा जाएगा? ब्यूटी को हम लोग लिख सकते हैं Z U V B F C, तो उसी प्रकार से इसकी कोडिंग करिए। तो देखिए थर्ड वाला जो है इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, डी वाला हो जाएगा, मतलब इस प्रकार से लिखा जा सकता है। इसके बाद फोर्थ क्वेश्चन को देखते हैं, इसमें आपको आकृति जो दी है उसमें बताना है कि कौन सी आकृति समाहित है। तो मेन जो फिगर है वो आपका ये है, ठीक है। अब इसमें कौन सा इसमें से फिगर सम्मिलित है ये देखना है और आकृति को घुमाना नहीं है, ये ध्यान दीजिएगा। तो फोर्थ वाला जो क्वेश्चन है इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, मतलब ये वाली आकृति इसके अंदर मौजूद है। इसके बाद फिफ्थ क्वेश्चन को देखते हैं, इसमें आपको यहाँ संबंध मिलाना है, तो के आर जेड है, उसके बाद हाउ है, उसी पर उसी प्रकार से सी यू एक्स है, उसके आगे क्या भरेंगे ये आपको देखना है, अक्षर समूह का संबंध देखना है। तो फिफ्थ वाला जो क्वेश्चन आप देख रहे हैं इसका करेक्ट आंसर ए हो जाएगा, जे आर यू, माफ कीजिएगा Z R U. Question number six में कहा गया कि नागालैंड कोहिमा से उसी प्रकार से संबंधित है जैसे असम दिसपुर से संबंधित है, राजधानी मिलानी थी। त्रिभुज गिनना है इसमें भाई, गिनकर बताइए। तो सेवेंथ वाला जो क्वेश्चन है इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, डी वाला हो जाएगा, तेरह त्रिभुज है टोटल, गिन लीजिएगा। इसके बाद एट्थ नंबर के क्वेश्चन में आपको यहाँ संख्या कंप्लीट करनी है, मतलब नंबर सीरीज कंप्लीट करनी है, तो पैंसठ सत्तर अस्सी पंचानवे, उसके बाद एक सौ पंद्रह, उसके बाद एक खाली स्थान है, ब्लैंक स्पेस है, वहाँ क्वेश्चन मार्क है, तो क्वेश्चन मार्क की जगह कौन सी संख्या भरेंगे। अब यहाँ अगर आप देखें तो एट्थ क्वेश्चन जो है इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, मतलब 140 भरा जाएगा, 140। इसके बाद नौवें नंबर के क्वेश्चन को देखते हैं, उस विकल्प का चयन कीजिए जिसमें दी गई संख्याएं आपस में ठीक उसी प्रकार से संबंधित हैं जैसे कि प्रश्न में दिए गए सेट में संख्याएं संबंधित हैं। अब इसमें आप सेट ढूंढिए, तो सात सौ नवासी, पाँच सौ एक, छह सौ पैंतालीस ये पहले से दिया है, वैसा ही आपको खोजना है। तो नौवां जो क्वेश्चन है इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, डी वाला हो जाएगा चार सौ पचपन, पाँच सौ तिहत्तर और पाँच सौ चौदह। इसके बाद दसवें क्वेश्चन को देखते हैं, यहाँ भी वही सेट दे रखा है, वैसा ही आपको ढूंढना है। तो दसवां क्वेश्चन जो आप देख रहे हैं इसका करेक्ट आंसर ए हो जाएगा, यानी अट्ठारह, पंद्रह और पाँच सौ चालीस। इसके बाद ग्यारहवें प्रश्न को देखते हैं, कौन सा विकल्प यहाँ शब्दों का सही क्रम आपको दर्शाएगा, मतलब जैसे डिक्शनरी में अरेंज किया रहता है। तो यहाँ पे आप देखें डोवेटेल है, इसके अलावा डोमेस्टिक है, डोमिनेट है, डोनेट है और डोरसेल है। इसे आपको करना है अरेंज, वो भी डिक्शनरी के हिसाब से, मतलब अल्फाबेटिकल ऑर्डर में। तो इसका जो परफेक्ट अरेंजमेंट है वो कौन सा हो जाएगा, बी वाला हो जाएगा, मतलब दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा और पहला। इसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व को देखते हैं, इसमें आपको दिया है कि उनतीस जनवरी 2003 को बुधवार था, तो 26 फरवरी 2005 को सप्ताह का कौन सा दिन होगा।
अब ये जो बारहवां क्वेश्चन है इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, शनिवार। ठीक है, इसके बाद अगले वाले को देखते हैं जो कि नीचे ही दिया है। यहाँ पर आपको जो अल्फाबेटिकल सीरीज है उसको कंप्लीट करना है, बीच में जो खाली खाली जगह है ना उसे भरना है। तो इसका जब आप क्रम बिठाकर भरेंगे तो जो डी वाला इसमें अल्फाबेटिकल क्रम है वो भरा जाएगा इसमें। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्टीन को देखते हैं। विषम, माफ कीजिएगा, उस विकल्प का चयन करना है जिससे कि तीसरी संख्या को उसी तरह से रेट किया जा सकता है जैसे पहली और दूसरी संख्या आपस में संबंधित है। तो तीसरी संख्या 126 है, उससे संबंधित एक संख्या आपको खोजनी है। तो 14 का राइट आंसर क्या होगा? सी वाला हो जाएगा 441, यहाँ आपने देखा। इसके बाद 15 को देखते हैं। दो नल एक हौज को 48 और 36 मिनट में भर सकते हैं। दोनों नल प्रातः 8 बजे एक साथ खोल दिए जाते हैं। कुछ देर बाद पहला वाला बंद कर दिया जाता है और प्रातः आठ सत्ताईस पर हौज पूरी तरह से भर जाता है। कितने बजे पहले नल को बंद किया गया था जरा बताइए। तो 15 वाला जो है इसका करेक्ट आंसर डी हो जाएगा, आठ बज के बारह मिनट पर बंद किया गया था और आठ बज के सत्ताईस मिनट पर हौज फुल हो जाता है। यहाँ आपने देखा तो इसका करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए? डी वाला होना चाहिए, माफ कीजिएगा यहाँ निशान गलत लगाया गया, आठ बज के बारह मिनट। इसके बाद अगले वाले प्रश्न को देखते हैं, यानी सोलहवां। आकृति में कितने त्रिभुज है आपको गिनना है, ये डिजाइन बना हुआ है। तो सिक्सटीन का करेक्ट आंसर क्या होगा? सी वाला हो जाएगा ग्यारह। और उसके बाद अब यहाँ जो एप्टीट्यूड सेक्शन है उसको देख लेते हैं। तो यदि किसी घन की प्रत्येक भुजा में दस परसेंट की वृद्धि की जाती है तो उसके पृष्ठीय क्षेत्रफल में कितने परसेंट की वृद्धि होती है? इसका करेक्ट आंसर ट्वेंटी वन परसेंट हो जाएगा, नीचे वाला सही है। इसके बाद संख्याएं चौबीस पैंतालीस, उसके बाद बीच में ए दिया है और फिर पैंतीस उनसठ तिरासी छियालीस बी उनतीस चौहत्तर, इस प्रकार से है। क्रमानुसार ये क्रमांकित हैं जैसे वे क्रम में दिखाई देती हैं। जब वे प्रत्येक संख्या के क्रमांक, प्रत्येक संख्या को उसके क्रमांक में जोड़ा जाता है, जैसे कि मान लीजिए चौबीस जो है वो पहले नंबर पे है तो उसके साथ एक जोड़ा जाएगा, पैंतालीस जो है वो दूसरे नंबर पर है तो उसके साथ दो जोड़ा जाएगा, तो बनने वाली नई संख्याओं का जो औसत है वो पचपन हो जाता है। लुप्त संख्याएं भी यहाँ पर हैं, जैसे कि ए और बी देख रहे हैं, वो कोई नंबर तो है नहीं, ऐसे सब्सटीट्यूट चर राशि रखी गई है, तो उनका औसत कितना होगा ये बताना है आपको। तो यहाँ पहले लुप्त संख्या आपको ज्ञात करनी पड़ेगी। देखिए सेकंड क्वेश्चन जो है इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, पचास। इसके बाद तीसरे प्रश्न को देखते हैं। एक आदमी की उम्र उसके पिता की उम्र के अनुपात के चार रेशियो पाँच में है, उसकी उम्र का उसके बेटे की उम्र से अनुपात छः रेशियो एक का है। चार साल पहले ये अनुपात क्रमशः ग्यारह चौदह और ग्यारह एक का था। बारह वर्ष बाद दादा की आयु का पोते की आयु से अनुपात क्या होगा, अब इसमें आपको देखना है। तो थर्टीन वाला, माफ कीजिएगा, तीसरा वाला जो है इसका बी हो जाएगा, अठारह पाँच का रेशियो है, अठारह पाँच का रेशियो है। इसके बाद फोर्थ नंबर के क्वेश्चन को देखते हैं। एच और ओ के बीच की जो दूरी है, मतलब एच और ओ क्या है, दो जगह है, अब इनके बीच की दूरी डी है। अब एक निर्धारित स्थान से किसी व्यक्ति को एच से ओ तक प्राप्त करने वाली औसत गति की एस इकाई है। यदि वह 60 किलोमीटर पर घंटा की गति से यात्रा करता है तो वह सामान्य से 20 मिनट अधिक समय लेता है, और 75 किलोमीटर पर घंटा की गति से यात्रा करता है तो 44 मिनट पहले पहुंच जाता है। डी और एस के संख्यात्मक मान का योग क्या है ये आपको बताना है। तो फोर्थ क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा, डी वाला हो जाएगा तीन सौ चौरासी। इसके बाद अगले प्रश्न को देखते हैं जो कि है पांचवा। एक तेल व्यापारी अपने द्वारा खरीदे गए 50 लीटर तेल को रुपए में बेचकर कितने रुपए में बेचकर वो यहाँ दिया हुआ है। इक्कीस सौ रुपए में बेचकर पचास लीटर तेल को कितने में बेच रहा है? इक्कीस सौ रुपए में बेचकर न्यूनतम लाभ कमाना चाहता है। दो सौ छत्तीस लीटर दो सौ छत्तीस प्रति लीटर के हिसाब से मतलब ये रुपया है असल में दो सौ छत्तीस रुपए पर लीटर के हिसाब से, वो यहाँ पर तेल को आ, मतलब यहाँ तेल को क्या कर रहा है? खरीद रहा है और इसके लिए कुछ लीटर डुप्लीकेट तेल मिलाता है जिसका क्रय मूल्य कितना है? एक सौ अस्सी रुपये प्रति लीटर है। कितने रुपए पर बेचता है? यहाँ थोड़ा सा ये ना जो हिंदी वाला दिया है ये सही नहीं है। इसका अंग्रेजी वर्जन देख लेते हैं, इसको छोड़ देते हैं। यहाँ कहा गया कि an oil merchant want to make a minimum profit of two thousand one hundred by selling fifty litre of oil. He purchased at rate 236 per liter. For this he add a few liter of duplicate oil whose cost price is 180 per liter, ठीक है, and sales at 250 per liter. How many liter of duplicate oil is needed for this purpose? अब ये आपको बताना है डुप्लीकेट ऑयल का कितना मात्रा चाहिए था। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का जो राइट आंसर है वो इसमें से सी वाला हो जाएगा, 20 लीटर चाहिए थे। इसके बाद छठवें नंबर के क्वेश्चन को देखते हैं। यहाँ पर कहा गया कि चार हजार रुपये एक वर्ष के लिए पाँच प्रतिशत की वर्ष की दर से दिए जाते हैं, ठीक है। अब इसमें ब्याज जो है वो अर्धवार्षिक रूप से संयोजित होता है। दो हजार रुपये चालीस परसेंट प्रति वर्ष की दर से एक वर्ष के लिए त्रैमासिक रूप से दिया जाता है। प्राप्त कुल ब्याज इसके निकटतम है, कितने निकटतम है बात बताइए आप। तो देखिए छठवां जो प्रश्न आप देख रहे हैं इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, एक हजार एक सौ तीस दशमलव सात जीरो इतना रुपया। इसके बाद अब यहाँ देखिए एक सीरीज दी हुई है संख्या। अब इसमें कहा गया है कि fifty nine A forty four B is divise divisible by thirty six, मतलब ये जो संख्या है ये छत्तीस से विभाज्य है, तो ए प्लस बी का अधिकतम मान कितना है ये आपको बताना है। अब ये जो सेवेंथ क्वेश्चन है इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, चौदह मैक्सिमम। इसके बाद क्वेश्चन नंबर एट को देखिए, एक व्यक्ति अपनी चालीस वस्तुओं का क्रय मूल्य बीस प्रतिशत अंकित करता है, दस वस्तुओं को दस प्रतिशत की छूट पर और बीस वस्तुओं को अंकित मूल्य से पंद्रह प्रतिशत की छूट पर बेचता है। यदि उसे अभी कुछ लाभ मिलता है तो शेष वस्तुओं पर अधिकतम कितनी छूट पूर्णांक वह दे सकता है। तो क्वेश्चन नंबर एट का जो राइट आंसर है वो बी हो जाएगा, ट्वेंटी सिक्स परसेंट, छब्बीस प्रतिशत। इसके बाद नौवें नंबर के क्वेश्चन को देखते हैं। ए किसी कार्य को निश्चित दिनों में समाप्त कर सकता है, बी समान कार्य को स्वतंत्र रूप से समाप्त करने में पैंतालीस प्रतिशत अधिक दिन लेता है। अट्ठावन दिनों तक एक साथ कार्य किया गया और शेष कार्य अकेले बी द्वारा उनतीस दिनों में किया गया। यदि अकेले कार्य किया गया हो तो ए उस कार्य को कितने दिनों में पूरा कर सकता है। तो नौवां जो क्वेश्चन आप देख रहे हैं इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, यानी एक सौ अठारह दिन। इसके बाद क्वेश्चन नंबर टेन को देखते हैं। एक पिता की आयु उसके पुत्र की आयु की नौ गुनी है, एक माता का माता की आयु उसके पुत्र की आयु की आठ गुनी है। पिता और माता की आयु का योगफल इक्यावन वर्ष है, पुत्र की आयु क्या है ये आपको बताना है। तो ट्वेल्थ टेंथ नंबर का जो क्वेश्चन आप देख रहे हैं इसका करेक्ट आंसर डी हो जाएगा, तीन साल, ठीक है, तीन साल। इसके बाद इलेवेंथ नंबर के क्वेश्चन को देखते हैं। दो पाइप क्रमशः ए और बी जो है वो आठ मिनट और बारह मिनट में एक टैंक को भर सकते हैं। यदि दोनों पाइप एक साथ खोल दिए जाते हैं तो बी किस समय बंद कर दिया जाना चाहिए ताकि टैंक जो है वो छह मिनट में भर जाए। तो इलेवेंथ क्वेश्चन जो आप देख रहे हैं इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, यानी तीन मिनट। इसके बाद क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट को देखते हैं, यानी ट्वेल्थ वाला। तीन साल बाद दीपा एम्मा से तीन गुना बड़ी होगी और एम्मा जो है वो फेमिना से छह साल छोटी होगी, अगर दीपा की उम्र के तीन गुने से तीन कम है।
मतलब जो दीपा है, उसकी उम्र जो है वो फेमिना की उम्र से तीन गुने कम है। यहाँ पे थोड़ा सा जो प्रश्न है उसका अंग्रेजी वर्जन आप देखें तो ज़्यादा बेहतर होगा। इसमें कहा गया कि Deepa's Deepa's age is three years less than twice Femina's age. मतलब जो फी, फेमिना नाम की लड़की है उसकी आयु के दोगुने के दोगुने से जो दीपा की आयु है वो तीन साल कम है। ध्यान दीजिएगा, जो आयु उसकी फेमिना की है उसके दोगुने से दीपा की आयु तीन गुना कम तीन साल कम है। तो यहाँ पर फेमिना की जो एक्चुअल आयु है वो आपको बतानी है। और क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व जो है इसका अंग्रेजी वर्जन एक बार देख लीजिएगा, नहीं हिंदी वाले में कंफ्यूज हो जाएंगे। तो ट्वेल्थ वाला जो है इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? ए वाला होगा, यानी नौ। फेमिना की उम्र कितनी है? नौ साल है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टीन को देखते हैं। तीन साल बाद किसी राशि का राशि पर साधारण ब्याज दो सौ दस रुपये होगा। अगले तीन वर्षों में मूलधन चार गुना हो जाता है। फिर छह साल के अंत में कुल ब्याज कितना होगा ये आपको बताना है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का राइट आंसर क्या होगा? बी वाला हो जाएगा एक हज़ार पचास। एम, एन और ओ का औसत वजन एक सौ अड़सठ किलोग्राम है। यदि पी समूह में शामिल हो जाता है तो समूह का औसत वजन 160 किलोग्राम हो जाता है। एक और आदमी क्यू और पी से एम की तुलना में 6 किलोग्राम अधिक वजन का है, तो एन एन ओ और पी तथा क्यू का औसत एक सौ अट्ठावन किलोग्राम हो जाता है। अब नया औसत निकाला गया। तो एम का वजन कितना है ओवरऑल ये बताना है आपको। तो देखिए इसका डी हो जाएगा 150, 150। इसके बाद पंद्रहवें प्रश्न को देखते हैं। किरण 25 दिनों में एक काम को कर सकती है, जबकि रवि उसी काम को 50 दिनों में कर सकता है। उन्होंने साथ में काम शुरू किया, कुछ दिनों बाद सुमित भी उनके साथ आ गया और इन सभी को कुल मिलाकर छह सौ रुपये का पेमेंट दिया गया। सुमित का हिस्सा उसमें कितना है ये आपको बताना है और इसका जो करेक्ट आंसर है वो इसमें सी हो जाएगा 240। इसके बाद सोलहवें नंबर के लास्ट क्वेश्चन को देखते हैं। इसमें कहा गया कि दस अंकीय संख्या जो है वो यहाँ पर दी हुई है और वो बहत्तर से विभाज्य है। दस अंकीय संख्या ये है पाँच चार तीन दो वाई, उसके बाद सत्रह उनचास एक्स, ठीक है, ये बहत्तर से विभाज्य है। तो पाँच एक्स माइनस चार वाई का मान क्या है ये आपको ज्ञात करना है और इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा फोर्टीन। तो यहाँ तक हमने इस मॉक टेस्ट को कंप्लीट किया है और तब तक के लिए नमस्कार।